Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Martial Peak chapter इक्यानवे से एक सौ। जैसे ही उसने ये शब्द सुने, लॉन्ग हुई की अभिव्यक्ति हिल गई। आपने अभी क्या कहा? आपने कहा कि वे जिस चीज की तलाश कर रहे हैं वह बिल्कुल सामने है। यह सही है। उन्हें कल वहां पहुंचना चाहिए था, लेकिन इतने लंबे समय के बाद भी वे अभी भी आगे नहीं बढ़े हैं, इसलिए मुझे लगता है कि वे अपने गंतव्य तक पहुंच गए हैं। वेन फेई चेन मुस्कुराए। तो फिर हम अब भी किसका इंतजार कर रहे हैं? क्या हमने इस क्षण तक उनका यहां तक पीछा नहीं किया? लॉन्ग हुई का दिल, खजाना प्राप्त करना, ये सब गौण थे। वह अभी सिर्फ जिया निंग चांग का असली रूप देखना चाहता था। उसने इसे पहले ही इतने दिनों तक अपने पास रखा था, फिर भी वह इसे कैसे पकड़ सकता था? वेन फेई चेन केवल मुस्कुराए। हालांकि वे अपने गंतव्य पर पहुंच गए हैं, लेकिन ऐसा लगता है कि उन्हें अभी तक वह नहीं मिला है जिसकी उन्हें तलाश है। युवा मास्टर लॉन्ग, कृपया इसे थोड़ी देर और सहन करें। यह वेन वादा करती है कि मादा उड़कर नहीं जाएगी। लॉन्ग हुई कुछ हद तक अधीर थी, क्योंकि पहले वेन फेई चेन ने छोटे से गांव में वही शब्द कहे थे और यहाँ अपनी यात्रा के दौरान उन्हें बहुत नुकसान हुआ था, इसलिए स्वाभाविक रूप से वह इंतजार करने के लिए तैयार नहीं थे। लेकिन वह अपनी भावनाओं को स्पष्ट रूप से व्यक्त नहीं कर सका, इसलिए कुछ देर तक सोचने के बाद वह केवल इतना ही कह सका, फिर हम दो दिन और इंतजार करेंगे। दो दिन बाद यदि उन्होंने कोई कदम नहीं उठाया तो हम करेंगे। वेन फेई चेन ने असहायता से अपना सिर हिलाया और आंतरिक रूप से आह भरी। लॉन्ग हुई जैसा बेकार व्यक्ति, जिसके मन में केवल महिलाएं थीं, भविष्य में वह केवल एक बेकार व्यक्ति होगा। देर रात हो चुकी थी जब जिया निंग चांग ने आखिरकार अपनी आंखें खोली। पिछली बुरी नजर उसकी आंखों से गायब हो गई थी। यह स्पष्ट था कि वह पूरी तरह से ठीक हो गई थी। उसने और देवेश ने तुरंत धन्यवाद कहते हुए खाने के लिए कुछ सामान निकाला। जल्द ही यह जी घंटा रात ग्यारह बजे से दोपहर एक बजे तक होगा और यह पहाड़ी घाटी यिन ऊर्जा से भर जाएगी। कनिष्ठ भाई, आपकी खेती मेरी खेती से बहुत दूर है और आपके पास विश्व क्यूई की मात्रा सीमित है और इसे बर्बाद नहीं किया जाना चाहिए। जिया निंग चांग ने गर्मजोशी से लेकिन गंभीरता से उसे याद दिलाया। एन देवेश ने समझकर सिर हिलाया। हालांकि उसके डेंटियन में यांग लिक्विड की दस या इतनी ही बूंदें थीं और उसे ऊर्जा समस्याओं के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं थी, लेकिन वह इसे जोर से नहीं कहता था। जैसे ही दोनों बात कर रहे थे, पहाड़ी घाटी के भीतर अचानक कुछ बदल गया। तर्क के अनुसार इस प्रकार की पर्वत घाटी, जिसके चारों ओर ऊंची चट्टानें हों, में हवा नहीं होनी चाहिए। लेकिन वर्तमान में घाटी के भीतर बीमार कर्कश हवा चलनी शुरू हो गई थी, जैसे कोई महिला रात में रो रही हो, दिल को ठंडक दे रही हो। खराब हवा के बाद ठंडी हवा जमीन से ऊपर उठी, जिसने देवेश की ट्रू यांग रणनीति को जबरन सक्रिय कर दिया। यह ठंडी हवा सर्दियों की ठंड की तरह नहीं थी, बल्कि यह किसी भूत या दुर्भावनापूर्ण प्राणी द्वारा लाई गई ठंड की तरह थी, जो किसी को अंदर तक जमा देती थी। ट्रू यांग टैक्टिक्स ने जिस गति से काम किया, उसे देवेश के दिल के भीतर की ठंडक को दूर करने से पहले फिर से बढ़ाना पड़ा।
जूनियर भाई, जिया निंग चांग ने पुकारा और देवेश को अपनी तरफ खींच लिया और तुरंत एक बैंगनी जेड पेंडेंट निकाल लिया। जैसे ही देवेश जिया निंग चांग के करीब आया, उसने महसूस किया कि ठंडक गायब हो गई और उसकी जगह गर्माहट ने ले ली, जिससे उसका पूरा शरीर भर गया। मेरे करीब रहो और बहुत दूर मत जाओ। यह जेड पेंडेंट यिन ऊर्जा से ठंड का मुकाबला कर सकता है। आश्चर्य से उसकी आंखें चौड़ी हो गईं। देवेश ने जिया निंग चांग के हाथ में बैंगनी रंग के जेड पेंडेंट को देखा। इसे देखने पर उन्होंने देखा कि यह एक गुप्त कलाकृति थी और वर्ल्ड क्यूई के इंजेक्शन के कारण इसने एक चमक उत्सर्जित की, जिससे आसपास की यिन ऊर्जा फैल गई। देवेश हैरान रह गया। इस वरिष्ठ बहन की कलाई में एक गुप्त कलाकृति थी और अब उसने जो जेड पेंडेंट निकाला वह एक और गुप्त कलाकृति थी। इनमें से कितने उसके पास थे? आप मुझे क्यों घूर रहे हैं? जिया निंग चांग का चेहरा लाल हो गया और उसकी आवाज मोजी की तरह नरम हो गई। एक तक घूरते हुए देवेश को एक पल के लिए एहसास हुआ कि वह जो कर रहा था वह थोड़ा अनुचित था, क्योंकि इस जेड पेंडेंट से सुरक्षा का क्षेत्र बहुत बड़ा नहीं था। जब दो लोग एक साथ खड़े थे तो उनके शरीर मूल रूप से एक साथ चिपके हुए थे। उसके अपने कंधे और बांह, उसके शरीर के तापमान, उसके शरीर की कोमलता को स्पष्ट रूप से महसूस कर सकते थे और वह उसकी अनोखी खुशबू को सूंघ सकता था। यह स्थिति निश्चित रूप से जिया निंग चांग के लिए भी वैसी ही थी। इस अंतरंग स्थिति को सहन करना उसके लिए कुछ हद तक कठिन था, यहाँ तक कि उसकी आंखों में शर्म के लक्षण दिखाई दे रहे थे और तरल पदार्थ की एक परत जमा हो गई थी और उसकी गर्दन उसके चेहरे की तरह ही लाल थी। यो वर्ल्ड क्यूई बहुत कीमती है, इसलिए आपको इसे यहाँ इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आप इसका उपयोग केवल बाद में नाइन यिन ड्यू क्रिस्टल्स को वश में करने के लिए कर सकते हैं। कहने के लिए कुछ नहीं होने पर जिया निंग चांग ने अपना ध्यान उनकी वर्तमान स्थिति और देवेश के शरीर के तापमान से दूर रखने के लिए कुछ कहने के लिए मजबूर किया। लेकिन जितना अधिक वह इसके बारे में सोचने से बचने की कोशिश करती थी, उतना ही अधिक वह इसके बारे में सोचती थी। यह केवल इस अवधि की शुरुआत है। बाद में यह पूरी पहाड़ी घाटी पूरी तरह से घनी यिन ऊर्जा से ढक जाएगी। कनिष्ठ भाई, आपको निश्चित रूप से मेरा साथ नहीं छोड़ना चाहिए, अन्यथा परिणाम अकल्पनीय होंगे। ठीक है, देवेश ने हल्के से सिर हिलाया। दोनों लोगों ने अब कुछ नहीं कहा। ऐसी स्थिति में उनके शरीर इतने करीब से एक दूसरे से चिपके हुए थे, वे चुपचाप इंतजार करते रहे। एक धड़कता हुआ दिल इतना उन्मत्त यह झंझनाने लगा। जिया निंग चांग का शरीर और अधिक गर्म होने लगा। यह उसके जीवन में पहली बार था कि उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे उसके दिल में कांटे चुभ रहे हों और उसके पूरे शरीर में खुजली हो रही हो। अगर वह हिलना भी चाहे तो नहीं हिल सकती थी। यह उस बिंदु पर था जहां वह कांपने लगी थी। देवेश को भी उसकी शर्मिंदगी महसूस हुई। उसकी रक्तलाल त्वचा को देखकर उसने अपनी भौहें आपस में जोड़ लीं और कहा, कैसा रहेगा, मैं बाहर जाऊं? उसे अभी भी कुछ विश्वास था कि वह स्वयं आसपास की यिन ऊर्जा को अवरुद्ध करने में सक्षम होगा, क्योंकि उसकी सच्ची यांग रणनीति यिन ऊर्जा की दास्ता थी।
यदि यह ऊर्जा खर्च भी करता है तो भी यह बहुत अधिक ऊर्जा का उपयोग नहीं करेगा। इसके लिए छोटी बड़ी बहन बहुत मासूम थी। उसे इस तरह असहज देखकर देवेश को भी बुरा लगा। नहीं, जिया निंग चांग ने तुरंत अपना सिर हिलाया, बस मेरे साथ खड़े रहो, निश्चित रूप से मत छोड़ो। क्योंकि वह इतनी जिद्दी थी, देवेश घाटे में रह गया। उधर ब्लड ग्रुप के ग्रुप को पहले ही घाटी में हो रहे बदलावों का आभास हो गया था और सभी दौड़ पड़े। नीचे यिन ऊर्जा को देखते हुए वेनफी चेन ने जांच की और विचार किया। लॉन्ग हुई की आत्माएं बढ़ रही थीं। हॉलमास्टर वेन, क्या उन्होंने पहले ही कार्य करना शुरू कर दिया है? जब तक देवेश और जिया निंग चांग आगे बढ़ेंगे, तब तक उनका समूह बिना किसी हिचकिचाहट के चार्ज करने में सक्षम होगा। उसने तुरंत कोई उत्तर नहीं दिया और इधर उधर देखता रहा। नीचे निश्चित रूप से कुछ अजीब हो रहा था, लेकिन वेन फेई चेन के सभी अनुभव और ज्ञान के बावजूद वह अभी भी निश्चित नहीं था कि यह क्या था। लॉन्ग हुई की अधीरता को देखकर उसने अनिच्छा से कहा, वे चले गए या नहीं, यह अभी भी स्पष्ट नहीं है, लेकिन निश्चित रूप से वहां नीचे कोई रहस्यमय वस्तु होनी चाहिए। हमारा क्या ख्याल है? इससे पहले कि वेन फेई चेन अपनी बात पूरी कर पाते, लॉन्ग हुई ने अधीरता से उनकी बात काट दी, अब और इंतजार मत करो। चूंकि वस्तु ने खुद को दिखाने का फैसला कर लिया है, इसलिए वे कोई कदम उठाते हैं या नहीं, यह अब महत्वपूर्ण नहीं रह गया है। हॉलमास्टर वेन, अब हम उनसे कैसे निपटेंगे? बाद में उस खजाने को पुनः प्राप्त करने में अभी भी देर नहीं होगी। आह भरते हुए वेन फेई चेन केवल अपना सिर हिला सके, फिर ठीक है, तुम सब जाओ। रात के अंधेरे में लॉन्ग हुई की आंखों में एक भयावह रोशनी चमकी। बाद में वह उस नकाबपोश महिला को पकड़ने में सक्षम हो जाएगा और उसकी पूरी महिमा को प्रकट करने के लिए उसका आवरण हटा देगा, फिर उसके आनंद का आनंद लेने के लिए उसे अपने नीचे दबा लेगा। लॉन्ग हुई उस उत्तेजना को दबा नहीं सका जो उसने सिर्फ यह सोचकर महसूस किया था। देवेश, आह देवेश, चूंकि तुमने मेरी स्त्री के बारे में विचार रखने का साहस किया है तो तुम्हें इसके परिणाम भुगतने पड़ेंगे। बाद में मैं तुम्हें नहीं मारूंगा। मैं व्यक्तिगत रूप से तुम्हें गवाह बनाऊंगा कि मैं उस महिला को कैसे अपमानित करूंगा। उसे बुरी तरह चीखने पर मजबूर कर, फिर मैं तुम्हारे गुस्से और शक्तिहीनता का स्वाद चखूंगा। वेनफी चेन के निर्देशों के तहत तेरह लोग अब अपने ट्रैक नहीं छिपा रहे थे, तेजी से दौड़े और पहाड़ी घाटी में कूद गए। वह गुस्सैल शरीर वाला स्टॉर्म हाउस शिष्य सबसे दयनीय था। इतनी बड़ी ऊंचाई होने के कारण उसकी नीचे कूदने की हिम्मत नहीं हुई, लेकिन वह केवल लॉन्ग हुई द्वारा बेरहमी से लात मारे जाने का इंतजार कर रहा था और सीधे उसकी मौत हो गई। गुस्से की लहर लोगों का इंतजार नहीं करती। गिरते हुए शिष्य को अत्यंत अपमानित महसूस हुआ। ब्लड ग्रुप और स्टॉर्म हाउस के लोग काफी हंगामा कर रहे थे और उतरने से पहले ही क्रोधित शरीर वाला शिष्य करुण चीख के साथ मर गया था। यिन ऊर्जा के प्रकोप के कारण उसकी चीख दूर दूर तक फैल गई। यह सुनकर देवेश और जिया निंग चांग दोनों के चेहरे का रंग बदल गया। उन्होंने उस दिशा में देखने के लिए अपना सिर घुमाया जहां से चिल्लाने की आवाज आई थी। उन्हें नहीं पता था कि दुश्मन उन पर नजर रख रहे हैं।
वेन फेई चेन की ट्रैकिंग पद्धति काफी अच्छी थी और जिस दूरी से उसने उन्हें ट्रैक किया वह भी काफी अच्छी दूरी थी, इसलिए खोजे जाने का खतरा भी न के बराबर था। हालांकि जिया निंग चांग अलगाव और पुनर्मिलन सीमा के चरम पर थी, फिर भी वह खुद से बहुत दूर होने वाली चीजों को महसूस करने में सक्षम नहीं थी। ट्रैकिंग दूरी के संबंध में कुछ मानसिक अंकगणित करके वेन फेई चेन सफलतापूर्वक उनका पीछा करने में सक्षम थे। यहाँ अन्य लोग कैसे हैं? जिया निंग चांग ने अपनी नाजुक भौहें सिकोड़ ली, कुछ ठीक नहीं था। देवेश के चेहरे के भाव भी ठंडे हो गए। उनकी छोटी बड़ी बहन के अनुसार यह स्थान पूरे वर्ष सामान्य था और केवल सात जुलाई को ही यह परिवर्तन हुआ। यह बात किसी के ध्यान में नहीं आ सकी। दूसरे शब्दों में, वे लोग जो इतने दूर नहीं थे, बिल्कुल उन्हीं चीजों के लिए आए थे, या तो उन्हें इस बदलाव के बारे में पता था या वे उनके लिए यहाँ थे। बाद की संभावना बहुत अधिक थी और ऐसा लग रहा था कि उनके पक्ष में काफी बड़ी संख्या में लोग थे। लेकिन शुक्र है कि उनमें से कुछ की चट्टान से नीचे कूदते समय मौत हो गई। यदि ये लोग दवा की तलाश में या राक्षसी जानवरों का शिकार करने के लिए ब्लैक वाइंड माउंटेन पर आते हैं तो वे इतने निम्न स्तर की खेती वाले लोगों को नहीं लाएंगे और वे इतने बड़े समूहों में नहीं घूमेंगे। लगता है हमें परेशानी हो गई है। मन में कई तरह के विचार आते हुए देवेश ने सुझाव दिया, चलो पहले भाग जाएं। ठीक है, जिया निंग चांग ने सहमति में सिर हिलाया। तुम्हें क्या लगता है? तुम कहाँ जा रहे हो? उनके पीछे से एक ठंडी आवाज प्रसारित हुई। फिर अचानक दो लोगों के सामने कुछ फीट की दूरी पर एक छाया दिखाई दी, जिससे उनका रास्ता बाधित हो गया। देवेश और जिया निंग चांग बिजली घर की अचानक उपस्थिति से चौंक गए। इसके साथ ही उन्होंने सावधानी से अपनी वर्ल्ड क्यूई को घुमाते हुए हथेली को चकमा दिया। इससे पहले कि वह व्यक्ति अपने असली इरादों का खुलासा करता, देवेश ने उनसे सीधे भिड़ने की योजना नहीं बनाई। वेन फेई चेन देवेश और जिया निंग चांग को रोकने के लिए वहां पहुंचे। उन्हें अपनी जगह जानते हुए देखकर उसने दूसरा हमला नहीं किया, बल्कि शांति से उसी स्थान पर खड़ा रहा। देवेश उसकी आंखों में नहीं आया, लेकिन जब उसने जिया निंग चांग को घूंघट पहने हुए देखा तो वेनफी चांग ने अपने दिल में सुंदर शुद्ध लड़की की प्रशंसा की। हालांकि वह उसके चेहरे की विशेषताओं को नहीं देख सका, सितारों की तरह स्पष्ट आंखों के कारण उसका रूप सामान्य नहीं हो सका। और तो और इस लड़की का फिगर भी लाजवाब था। इस यौन रूप से आकर्षक लड़की की आंखों को देखते हुए वेन फेई चेन के विचार तीव्र उत्सुकता की भावना से भर गए। लेकिन अगर उसकी जगह लॉन्ग हुई यहां खड़ा होता तो उसे डर था कि वह कितनी शर्मनाक चीजें करेगा। तीनों एक दूसरे को गौर से देख रहे थे। देवेश ने भागने का रास्ता खोजा, लेकिन पता चला कि भागने के सभी रास्ते मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति की क्यूई द्वारा अवरुद्ध कर दिए गए थे। बस वहीं खड़े रहकर उसने उनके भागने के सभी रास्ते बंद कर दिए। यह व्यक्ति एक सच्चा तत्व सीमा पावर हाउस है, इसलिए कनिष्ठ भाई जल्दबाजी में कार्य न करें, जिया निंग चांग ने उसे धीमी आवाज में चेतावनी दी। सच्चा तत्व सीमा। देवेश की सांसें धीमी हो गईं, हृदय अधिक सतर्क हो गया। कुछ समय बाद ब्लड ग्रुप और स्टॉर्म हाउस के अन्य लोग आ गए और वे सभी देवेश और जिया निंग चांग को बुरी नीयत से देख रहे थे।
आप कौन हैं? देवेश ने उन्हें आकार देते हुए अपनी भौहें सिकोड़ लीं, लेकिन पता चला कि वह इस समूह में किसी को नहीं जानता था। उसके दिल में वह बहुत संदिग्ध था। दरअसल वह नहीं जानता था कि मूलतः इस समूह में ऐसे कई लोग थे जिनसे वह काफी परिचित था, लेकिन क्योंकि उनकी ताकत कम थी, उन्हें सड़क पर राक्षसी जानवरों ने खा लिया था और जो आखिरी बचा था वह पहले ही चट्टान से नीचे कूदते समय गिरकर मर गया था। मैं वह व्यक्ति हूं जो तुम्हें मौत के मुंह में भेजना चाहता हूं। लॉन्ग हुई वेन फेई चेन के पीछे से आई और ठंडे स्वर में मुस्कुराई। जब उसने जिया निंग चांग को देखा तो उसकी आंखों से तुरंत हरी रोशनी निकली। उसने उसे भद्दी निगाहों से देखते हुए कहा, अद्भुत अद्भुत, कितनी सुंदर पवित्र लड़की है। इस बार वास्तव में यह इसके लायक था। जिया निंग चांग ने अपनी नाजुक भौहें सिकोड़ लीं। उसके चेहरे से उसके प्रति उसकी घृणा झलक रही थी। वह चुपचाप देवेश के पीछे छिप गई। हालांकि उसकी ताकत देवेश से कई गुना ज्यादा थी, लेकिन वह बहुत मासूम थी, इसलिए देवेश के पीछे छिपने का कोई मतलब नहीं था, बल्कि यह एक महिला की प्रवृत्ति थी। चूंकि वह देवेश के बहुत करीब थी, इसलिए उसे अपनी पीठ पर दो नरम नाजुक उभार महसूस हो रहे थे और वह अपनी पीठ सीधी करते हुए उसे निगलने से खुद को नहीं रोक पा रहा था। इस संकट में देवेश की मानसिक स्थिति स्थिर थी। बिना किसी हलचल के उसने झिझकते हुए पूछा, सज्जनों, क्या हमारे बीच कोई शिकायत है? अब देवेश को पता चल गया था कि सामने वाला पक्ष यूं ही नहीं आया है, यह तो बिल्कुल जानबूझकर रचाया गया जाल था, वरना पहली बार मिलने पर वे शत्रुतापूर्ण कैसे हो सकते हैं? क्या ये कोषाध्यक्ष मेंग और उनके शिष्य के दुश्मन हैं? देवेश के दिमाग में तमाम तरह की बातें चल रही थीं, भले ही वह मर ही क्यों न जाए, कम से कम उसे इसका कारण तो पता होगा। स्वाभाविक रूप से शिकायतें हैं। लॉन्ग हुई को पता था कि जीत उसके हाथ में है, इसलिए वह अपनी स्थिति छिपाना नहीं चाहता था। लड़के, मैं तुम्हें बता दूं, मैं blood group vice guild master Long Zetian का पोता हूं। तुम हुई मेई एर के बारे में विचार रखने की हिम्मत करते हो, और क्या तुमने कभी सोचा था कि इसकी वजह से तुम आज इतनी मुश्किल में पड़ जाओगे? देवेश स्तब्ध था। उसने सोचा नहीं था कि इस बार लोग इस तरह की बात को लेकर उससे परेशानी मोल ले रहे हैं। वह हुई मेई एर से केवल तीन बार मिला था और उनकी दोस्ती बहुत करीबी नहीं थी, फिर भी इससे किसी को उससे प्रेम प्रतिद्वंद्वी मानकर ईर्ष्या होने लगी। देवेश अपने दिल में केवल आह भर रहा था क्योंकि वह अवाक रह गया था। हालांकि देवेश उस लॉन्ग जाय तियान को नहीं भूला था जिसका उल्लेख किया गया था। पहले वह ब्लड ग्रुप के खनन क्षेत्र में उस बूढ़े व्यक्ति से मिला था। उस मुठभेड़ के दौरान जो अपमान हुआ वह वह कभी नहीं भूल सकता। लॉन्ग हुई की बात सुनकर नू लैंग ने भी उदास होकर कहा, नू ताओ मेरा छोटा भाई है। वह और चेन शाओ फेंग एक साथ बिना किसी निशान के गायब हो गए हैं। लड़के, मैं तुमसे पूछना चाहता था कि क्या उनके लापता होने का तुमसे कोई संबंध है? पता चला कि ये दोनों समूह उसकी तलाश कर रहे थे। देवेश को तुरंत सब कुछ पता चल गया कि क्या चल रहा था। गहरी आह भरते हुए, पहली बार जब उसने संप्रदाय छोड़ा तो वास्तव में दुश्मनों के दो समूहों ने उसका पीछा किया था और वे अपने साथ एक ऐसा शक्ति केंद्र भी लाए थे।
इस बार उन्होंने जिया निंग चांग को भी शामिल कर लिया था। एक गहरी सांस लेते हुए देवेश ने एक निडर चेहरा दिखाया। उसने हल्के से जिया निंग चांग की ओर भी देखा। उसके हाथों ने धीरे से जिया निंग चांग का हाथ कुचल दिया। फिर उसने धीमी आवाज में कहा, यह मेरी गड़बड़ी है, तुम्हें इसमें शामिल होने की जरूरत नहीं है। भागने का अवसर ढूंढो। चूंकि यह उसकी गड़बड़ी है, वह जिया निंग चांग को कठिनाई सहने नहीं दे सकता। उसके भागने से उसके दिल का बोझ भी कम हो जाएगा। हालांकि देवेश की आवाज काफी हल्की थी, फिर भी सामने वाले को सुनाई दे गई। लॉन्ग हुई हंसी, भाग रही हो? क्या आपको लगता है कि यह आसान होगा? यह युवा मास्टर कई दिनों से पहाड़ी जंगल में आपका पीछा कर रहा था, वह आपको भुगतान किए बिना कैसे जाने दे सकता है? देवेश, तुम आज बिना किसी शक के मर जाओगे। उसके मरने के बाद यह छोटी कुतिया मेरा खिलौना बन जाएगी। निश्चिंत रहें, मैं उसे तुरंत नहीं मारूंगा, लेकिन उसके मरने तक उसके साथ खेलूंगा। देवेश का चेहरा ठंडा पड़ गया। वह गुस्से से चिल्लाया, भागो। इसके साथ ही उसके हाथ घूमते हैं और जिया निंग चांग की बाह पकड़ लेते हैं। उसकी आश्चर्यचकित निगाहों के नीचे उसने उसे सुरक्षित स्थान पर भेजने के लिए अपनी सारी ताकत लगा दी। वास्तविकता पर नहीं, आशाओं के आधार पर कामना करना। गायब होने से पहले वेन फी चेन ठंडे स्वर में मुस्कुराए। अचानक एक हथेली ने जिया निंग चांग की पीठ पर हमला किया। वेन फेई चेन के इस हमले का उद्देश्य हत्या करना नहीं था, बल्कि जिया निंग चांग को भागने से रोकना था। सौभाग्य से जिया निंग चांग ने तुरंत प्रतिक्रिया दी। हालांकि देवेश ने उसे चकमा दे दिया था और वह उसके शक्तिशाली प्रहार से बह गई थी, वह वेन फी चेन के प्रहार से गति प्राप्त करने के लिए तेजी से घूमी। अपनी शक्ति उधार लेकर वह हल्के से देवेश के बगल में गिर पड़ी। अरे, यह घटित होते देख देवेश ने मन ही मन आह भरी। एक वास्तविक तत्व सीमा शक्तिगृह की कमान संभालना अच्छी तरह से प्रशिक्षित सैनिकों और मजबूत घोड़ों के बराबर था। भले ही पहले ऐसी आशा थी कि वे इस स्थिति से बाहर निकल सकते हैं, ऐसा लग रहा था कि अब वे सचमुच बर्बाद हो गए हैं। लॉर्ड वेन, इस मादा को मेरे पास लाओ। अगर उसने दोबारा बगावत करने की हिम्मत की तो, लोंग हुई ने बेरुखी से बात जारी रखने से पहले भयावह ढंग से मुस्कुराते हुए कहा, उसके दोनों हाथ और पैर तोड़ दो, बस उसके चेहरे को बहुत अधिक नुकसान न पहुंचाएं। मुझे तो देखना ही चाहिए कि उस घूंघट के नीचे कैसा अनुपम सौंदर्य छिपा है। वेन फेई चेन धीरे से मुस्कुराए, मास्टर लॉन्ग कृपया निश्चिंत रहें, मैं उसे भागने नहीं दूंगा। वह इस बात से भी थोड़ा चिंतित था कि अगर लड़ाई के दौरान उसने गलती से जिया निंग चांग को नुकसान पहुंचाया तो लॉन्ग हुई उसे दोषी ठहरा देगी। लेकिन चूंकि उसने कहा था कि वह उसके हाथ और पैर तोड़ सकता है, तो वेन फेई चेन को किस बात की चिंता थी? युवा मास्टर लॉन्ग की महत्वाकांक्षाएं बहुत ऊंची थीं, लेकिन वह अपनी सीमाएं भी जानता था। वह जानता था कि वह इस मादा की बराबरी नहीं कर सकता, लेकिन अगर वह उसके हाथ पैरों को निष्क्रिय कर दे तो वह विद्रोह नहीं कर सकेगी। यह कृत्य उसे अपने जीवन को सुरक्षित रखने के प्रयास में स्वसेवारक तरीके से कार्य करने के लिए भी प्रेरित कर सकता है। जब उनका संवाद देवेश और जिया निंग चांग ने सुना तो उनकी आंखों में घृणा प्रकट हुई। वेन फी चेन ने स्पष्ट स्वर में कहा, छोटी लड़की, तुमने भी मास्टर लॉन्ग के शब्द सुने हैं। यदि तुम समझदार हो तो आज्ञाकारी रूप से लेट जाओ और मैं वादा करता हूं कि तुम्हें चोट नहीं पहुंचाऊंगा। लेकिन यदि तुम विरोध करने पर अड़े रहोगे तो मैं अपना हाथ नहीं रोकूंगा। जिया निंग चांग ने कहा, कोई रास्ता नहीं। तो ठीक है, वेन फेई चेन ने ठंडे स्वर में मुस्कुराते हुए कहा, आप इसे अपने ऊपर लेकर आए हैं।
उसकी आवाज फीकी पड़ गई, उसका शरीर अबाबील की तरह उड़ गया और उसकी दोनों हथेलियां एक वास्तविक तत्व सीमा बिजली घर की ताकत से उभर उठीं। आवाज सुनने मात्र से ऐसा लग रहा था जैसे किसी बाघ की दहाड़ गूंज रही हो। अचानक हमला कई छोटे हमलों में विभाजित हो गया और जिया निंग चांग की ओर उड़ गया। हमले की ताकत को महसूस करते हुए जिया निंग चांग भी गंभीर हो गया। उसके दोनों सफेद हाथ उड़ गए जैसे कि वे नृत्य कर रहे हों, जबकि क्यूई उसकी तर्जनी के चारों ओर संघनित हो गई, उसके माथे पर नीलमणि को छूने लगी, जिससे क्यूई की हिंसक लहरें फूटने लगीं। यद्यपि उसके नीलमणि से उत्पन्न हमलों में निहित शक्ति छोटी नहीं थी, वे आने वाले हमले को ज्यादा नहीं रोक सके। अगले उदाहरण में हमला जिया निंग चांग के सामने आया। यह सब इतनी तेजी से हुआ कि देवेश के पास प्रतिक्रिया देने का समय ही नहीं था। एक के बाद एक कई हमले उसकी ओर हुए। उन हमलों ने उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया, इससे पहले कि अचानक उसके माथे पर लगे नीलमणि से एक रहस्यमय और गहरी लहर निकली, जिसके बाद एक अर्ध गोलाकार रोशनी आई, जिसने उसे और देवेश को पूरी तरह से ढक दिया। जब वेन फेई चेन का प्रहार हल्के पर्दे के संपर्क में आया तो वह दूर हो गया। जिया निंग चांग ठंडे भाव के साथ निश्चल खड़ा रहा। वेन फेई चेन जमीन पर गिर पड़े, उनकी आंखें हैरान भाव से हल्के पर्दे की ओर देखने लगीं। उसने कर्कश आवाज में कहा, स्वर्ग स्तर का खजाना। ये शब्द सुनकर सभी की आंखें लाल हो गईं, जिनमें लॉन्ग हुई की आंखें भी शामिल थीं, जिसमें वासना के अलावा कुछ भी नहीं है। क्या कहा आपने? लॉन्ग हुई ने आखिरकार अपना ध्यान जिया निंगचांग से हटा लिया और वेन फी चेन की ओर देखा। उनकी आवाज थोड़ी कांपती हुई, उन्होंने पूछा, लॉर्ड वेन, आपने एक क्षण पहले क्या कहा था? वेन फेई चेन के गाल कांप रहे थे, उसकी आंखों में लालच की हल्की सी झलक थी। लार का एक कौर निगलते हुए उसने कहा, स्वर्ग श्रेणी का खजाना, इतनी आसानी से मेरे हमले का विरोध करने के लिए यह निस्संदेह स्वर्ग श्रेणी का खजाना है। क्या आप गंभीर हैं? लॉन्ग हुई विश्वास से परे उत्साहित थी। उसने यह नहीं सोचा था कि इस बार इस झंझट देवेश को मिटाते समय, जो एक बग से अधिक कुछ नहीं था, न केवल उसे एक सुंदर स्त्री प्राप्त होगी, बल्कि उसे स्वर्ग कोटि का खजाना भी प्राप्त होगा। स्वर्ग श्रेणी के खजाने अमूल्य वस्तुएं हैं। ब्लड ग्रुप में इनमें से एक का स्वामित्व केवल हूं मैन के पास था। यदि यह स्वर्ग श्रेणी का खजाना उसके दादा की गोद में आ जाए तो इससे उनकी ताकत और बढ़ सकती है। शायद हूं मैन भी अब उसका मुकाबला नहीं कर पाएगा। जब्त करो, हमें इसे जब्त करना होगा, लॉन्ग हुई उत्साह से चिल्लाई। लॉर्ड वेन, यदि आप इसे छीन सकते हैं तो भविष्य में वाइस गिल्ड मास्टर का पद आपका होगा। यह सुनकर वेन फेई चेन प्रेरित दिखे, युवा मास्टर लॉन्ग की देखभाल के लिए बहुत धन्यवाद। हालांकि उसने ऐसा कहा, लेकिन वह जानता था कि उस स्वर्ग श्रेणी के खजाने की सुरक्षा को तोड़ना आसान नहीं होगा। यह देखते हुए कि उसकी पिछली हड़ताल का कोई प्रभाव नहीं पड़ा था, वह जानता था कि इस हड्डी को कुतरना बहुत कठिन होगा। हालांकि किस्मत उनके साथ थी, इस छोटी सी लड़की की ताकत के साथ वह लंबे समय तक अपनी और देवेश दोनों की रक्षा करने में असमर्थ थी। इसलिए अगर वह लगातार हमला करता तो इस हल्के पर्दे के टूटने की संभावना थी। शुरू करना, इस विचार के साथ वेनफी चेन ने हल्के पर्दे पर प्रहार करना शुरू कर दिया।
वहीं ब्लड ग्रुप के अन्य उस्तादों ने भी आगे बढ़कर अपने हुनर का जमकर प्रदर्शन किया। इन अनगिनत प्रहारों के तहत हल्के पर्दे पर कई लहरें पैदा हुई। लेकिन हल्के पर्दे की सुरक्षा से जिया निंगचांग और देवेश सुरक्षित रहे, इस बीच सभी हमले पूरी तरह से नष्ट हो गए। इस स्थिति ने देवेश को बचने की थोड़ी उम्मीद दी, इस आशा से उसकी दोनों आँखें चमक उठीं। उसके विचार तेजी से उसके दिमाग में उड़ रहे थे, प्रकाश पर्दा गायब होने से पहले बाहर निकलने का रास्ता ढूँढने की कोशिश कर रहे थे। जूनियर भाई, क्या आप डरते हैं? जिया निंग चांग ने अचानक पूछा। एह, देवेश ने उसकी ओर देखने के लिए अपना सिर घुमाया। हम मर सकते हैं, क्या आप डरते हैं? किस बात से डरो, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, देवेश ने कहा। फिर उसने उस तरफ़ देखा जहाँ लौंग हुई थी। ठंडे दिमाग से सोच रहा था कि अगर वह उस आदमी को पकड़ सके तो सब कुछ सुलझ जाएगा। लेकिन लॉन्ग हुई की रक्षा करने वाले ब्लड ग्रुप के इन ताकतवर लोगों की नाकाबंदी को तोड़ना आसान नहीं होगा। शायद जिया निंग चांग भी अपनी ताकत के साथ इसे हासिल करने में असमर्थ होगी। मैं नहीं डरता, जिया निंग चांग धीरे से मुस्कुराए, वे अपने कार्यों के परिणामों को नहीं जानते हैं। देवेश चौंका। उसके शब्दों को समझने का प्रयास करते हुए उसे अचानक महसूस हुआ कि पहाड़ी घाटी बदरंग हो गई है। मध्यरात्रि, सात जुलाई को यिन क्यूई इकट्ठा होंगे। जिस स्थान पर ये नौ यिन ओस क्रिस्टल एकत्र होते हैं, अचानक ज़मीन के भीतर से एक के बाद एक ठंडी और उदास यिन क्यूई उत्सर्जित होती है। इस यिन क्यूई ने पृथ्वी की सतह पर एक अजीब बड़ा हाथ बनाया। वह बड़ा होता गया, जो भी उसे देखता डर जाता। पलक झपकते ही पहाड़ी घाटी का तापमान काफ़ी गिर गया, हाड़ कंपा देने वाली ठंड ने सभी को कांपने पर मजबूर कर दिया। ब्लड ग्रुप के ताकतवर लोगों को अचानक एहसास हुआ कि उनकी विश्व क्यूई को वातावरण में यिन क्यूई द्वारा चूसा जा रहा था। हालाँकि यह यिन क्यूई इन लोगों को असहज कर रही थी, लेकिन यह जीवन के लिए खतरा नहीं था। जब तक वे अभी भी अपनी विश्व क्यूई प्रसारित कर सकते थे, इससे कोई बड़ी समस्या उत्पन्न नहीं हुई। हालाँकि स्टॉर्म हाउस के शिष्य, जिनकी खेती कम थी, लंबे समय तक इस यिन क्यूई का विरोध करने में सक्षम नहीं होंगे। यदि वे यहाँ लंबे समय तक रुके तो उनकी विश्व क्यूई समाप्त हो जाएगी और वे जमकर मर जाएँगे। एक पल में पूरी पहाड़ी घाटी यिन क्यूई में दफन हो गई। जिया निंग चांग अचानक हिल गई, उसकी शक्ल सुंदर थी, जैसे वह नाच रही हो। अज्ञात हाथ के संकेतों से उसकी विश्व क्यूई कई भागों में विभाजित हो गई और बिखर गई। जिया निंग चांग की अजीब हरकतों के बाद पूरी घाटी की घनी यिन क्यूई ने प्रतिक्रिया करना शुरू कर दिया। यदि कोई नीचे घाटी की ओर देखे तो दृश्य काफ़ी हद तक उबलते पानी के बर्तन के समान होगा। यह ऐसा था जैसे यिन क्यूई जीवित थी बार बार इधर उधर घूम रही थी, चरम सीमा तक डरा रही थी। अच्छा नहीं है, वेन फेई चेन चिल्लाया। हालाँकि वह बहुत निश्चित नहीं था कि जिया निंग चांग क्या कर रहा था, लेकिन वास्तविक तत्व पांचवी सीमा के पावर हाउस के रूप में वह कमोबेश समझ सकता था कि यह उनके लिए अच्छा नहीं होगा। इस मादा ने संभवतः पहले इस घाटी के भीतर किसी प्रकार का गठन स्थापित किया था और अब इसे सक्रिय करने के लिए दौड़ रही थी। यदि वह वास्तव में इस गठन को सक्रिय करती तो यह स्थिति बदल सकती थी। कुछ प्रयास करो।
जल्दी से इस लाइट स्क्रीन को तोड़ने में मेरी मदद करो, वेन फेई चेन जोर से चिल्लाए। वह उस रहस्यमय संरचना को सफलतापूर्वक सक्रिय करने से पहले जिया निंग चांग को पकड़ना चाहता था, अन्यथा इस मामले का कोई अंत नहीं होता। तुम लोग भी आ जाओ, नहीं तो मैं तुम्हें अभी मार डालूंगा, वेन फेई चेन ने स्टॉर्म हाउस के उन शिष्यों को धमकी दी जो किनारे पर खड़े थे। नू लैंग और अन्य वे संकोच करने की हिम्मत कैसे कर सकते थे? आखिरकार इस तरह की लड़ाई के लिए वे अपनी सीमाएं जानते थे और योगदान देने में पूरी तरह से असमर्थ थे। इससे उन्हें किनारे से देखना पड़ा। लेकिन जैसे ही वेन फेई चेन का आदेश आया, वे तुरंत उसकी सहायता के लिए कूद पड़े। हालांकि उनका कौशल कमजोर था, अगर संयुक्त हो तो यह अभी भी प्रकाश स्क्रीन की सुरक्षा को कमजोर कर सकता है। उपस्थित बारह लोगों ने अपनी सारी शक्ति निचोड़ ली और अपनी पूरी ताकत से बैरियर पर हमला कर दिया। हालांकि इसकी सतह पर लहरें उठ रही थीं, जिससे ऐसा प्रतीत हो रहा था कि यह टूटने वाला है, फिर भी यह मजबूती से खड़ा रहा। बैरियर के अंदर देवेश का दिल तेजी से धड़कने लगा। वह मदद करना चाहता था, लेकिन उसकी खेती कुछ भी करने के लिए बहुत कम थी। वह केवल जिया निंग चांग के बगल में खड़ा हो सकता था ताकि यदि अवरोध गिर जाए तो वह उसकी रक्षा के लिए अपनी थोड़ी सी ताकत का उपयोग कर सके। जिया निंग चांग के हाथों की गति धीरे धीरे तेज और तेज हो गई, जब तक कि चित्र नहीं बन गए। इससे यिन क्यूई और अधिक तीव्रता से और तेजी से चलने लगी। इसकी आवाज भेड़ियों की चीख और भूतों की चीख जैसी थी, जिससे दिल कांपने लगे। जबकि वेन फेई चेन के चेहरे से उसका लालच झलक रहा था, उन्होंने रक्षात्मक कलाकृतियों के ग्रेड को कम करके आंका था। यह कम से कम एक उच्च श्रेणी की रक्षात्मक कलाकृति होनी चाहिए, अन्यथा यह बिना टूटे इतनी लंबी अवधि तक टिकने में सक्षम नहीं होगी। स्वर्ग ग्रेड ऊपरी स्तर आ। यह चीज अमर स्वर्गारोहण सीमा की ऊपरी सीमाओं पर कृषकों के हमलों को रोकने में सक्षम थी। इसलिए यदि उसके पास यह खजाना होता तो यह एक अतिरिक्त जीवन प्राप्त करने के बराबर होता। धूप बत्ती जलाने में जितना समय लगा, उसके बाद प्रकाश अवरोधक पर एक छोटी सी दरार दिखाई दी। दरार की उपस्थिति के साथ जिया निंग चांग का चेहरा भी सफेद हो गया। इस रक्षात्मक कलाकृति का उपयोग करने के लिए जिया निंग चांग ने अपनी वर्ल्ड क्यूई का एक अच्छा हिस्सा इस्तेमाल किया था। इसके अलावा इस गठन को पूरा करने के लिए जो वह कर रही थी, उसे अपनी विश्व क्यूई की तरंगों का उपयोग करने की आवश्यकता है, जिससे उसकी विश्व क्यूई और भी कम हो रही है। आशा की इस किरण को देखकर वेनफी चेन ने अपने हत्या के इरादे को बढ़ाते हुए दूसरों से और अधिक उग्रता से हमला करने का आग्रह किया। हालांकि यह सामान्य और हानिरहित लग रहा था, उसने अपने विश्व क्यूई से अपने शरीर से उठने और आगे बढ़ने का आग्रह किया। सतह पर एक शक्तिशाली हथेली का प्रहार करने से जिया निंग चांग के खूबसूरत शरीर के साथ साथ पूरा बैरियर हिल गया। इस प्रहार से उसका चेहरा और भी सफेद हो गया। दरार दरार दरार, आखिरकार मकड़ी के जाले की तरह बाधा के आर पार दरारें पड़नी शुरू हो गई थीं। हाँ हाँ हाँ, वह जोर से हंसा। वेन फेई चेन को विश्वास था कि जब तक वह एक और पूर्ण शक्ति से प्रहार करेगा, वह पूरी तरह से सफलता प्राप्त करने में सक्षम होगा। लेकिन इससे पहले कि वह हथेली का यह अंतिम प्रहार कर पाता, घाटी के भीतर यिन क्यूई अचानक शांत हो गई।
जो चीख पुकार वह सुन सकता था, वह भी गायब हो गई। जिया निंग चांग की स्पष्ट और शुद्ध तारे जैसी आँखें चमक उठीं और उसने अपनी प्यारी आवाज में कहा, सी। उस समय जिया निंग चांग की तैयारी पूरी थी। क्रैश क्रैश, आसमान से ताले खुलने की आवाज के साथ अचानक जंजीरें प्रकट हो गईं। असमंजस में ऊपर देखने पर उन्हें दस फुट लंबी जंजीरें दिखाई दीं, जो खुरदरी और काली थीं, जो आसमान में तैर रही थीं। इन काली जंजीरों में घनी यिन क्यूई और दिल को जमा देने वाली ठंडक शामिल नहीं थी। ये काली यिन क्यूई जंजीरें ब्लड ग्रुप और स्टॉर्म हाउस के प्रमुखों के चारों ओर तैरती रहीं। अगले ही पल, जैसे कि उनके पास अपना दिमाग हो, वे लोगों की ओर उड़ गए। उसका चेहरा टेढ़ा हो गया। वेन फेई चेन को पता चल गया कि उसने बहुत देर कर दी है। हड़बड़ी में उसने बैरियर की ओर हथेली का एक और प्रहार किया। उसी समय जिया निंग चांग के शरीर में चमक आ गई क्योंकि उसने एक बार फिर अपनी रक्षात्मक कलाकृति को सक्रिय कर दिया। लेकिन वह हथेली का प्रहार बिना किसी बाधा के जिया निंग चांग की ओर बढ़ा। उसी क्षण सतर्क देवेश को अंततः आगे बढ़ने का अवसर मिल गया। जैसे ही पाम आने वाला था, उसने जल्दी से जिया निंग चांग को एक तरफ खींच लिया, लेकिन वह अभी भी थोड़ा धीमा था क्योंकि पाम ने उसके शरीर को छू लिया था। जब उस प्रहार ने उसे घायल कर दिया तो जिया निंग चांग का मनमोहक चेहरा कांप उठा। बिना किसी हिचकिचाहट के देवेश ने उसका सिर अपनी छाती में धकेल लिया और तेजी से उसे लेकर भाग गया। शत्रु के पास बहुत अधिक लोग थे और उनकी खेती बहुत अधिक थी। वह इतना मूर्ख नहीं था कि उनका डटकर सामना करता। जैसे ही देवेश जिया निंग चांग को भागने के लिए ले गया, उन यिन क्यूई श्रृंखलाओं ने अंतः ब्लड ग्रुप के विशेषज्ञों को फंसा लिया। इनमें से कुल आठ श्रृंखलाएं थीं। जिया निंग चांग पर वेन फेई चेन के विशेष ध्यान के साथ इनमें से तीन चेन सीधे उसकी ओर बढ़ी। शेष पांच श्रृंखलाओं ने पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा और क्यूई को रक्त समूह के मंचित विशेषज्ञों की ओर अपना रास्ता बना लिया। जो लोग इन जंजीरों से पकड़े जा रहे थे, उन्हें लगा कि उनका जीवन समाप्त होने वाला है। लेकिन जैसे ही उन्होंने यह सोचा, आठों जंजीरें उनके शरीर में और दृष्टि से ओझल हो गईं। वेन फेई चेन को तुरंत लगा कि उसकी वास्तविक तत्व सीमा खेती को दबा दिया गया है। फिर उसने कराहते हुए मुंह से खून उगल दिया। पृथक्करण और पुनर्मिलन सीमा के वे तीन विशेषज्ञ, साथ ही क्यूई परिवर्तनकारी चरणबद्ध शिष्य भी एक ही दुविधा में थे। उन सभी के चेहरे काफी पीले पड़ गए थे और उन सभी को खून की उल्टियां हुईं। इस बीच शेष क्यूई रूपांतरित शिष्य ने सीधे सांस लेना बंद कर दिया और मृत होकर जमीन पर गिर पड़ा। क्या हो रहा है? लॉन्ग हुई जोर से चिल्लाया, क्योंकि उसने जो कुछ भी हुआ था उसे देखा था। जैसे ही उसे एहसास हुआ कि प्रतिद्वंद्वी के पास स्वर्ग श्रेणी की रक्षात्मक कलाकृति है और वह जिया निंग चांग के शरीर को कैसे गंदा किया जाए, इसके बारे में सोच रहा था, सब कुछ बदल गया था। देखते ही देखते उनके पक्ष के एक व्यक्ति की मृत्यु हो गई, जबकि पांच गंभीर रूप से घायल हो गए, यहां तक कि वेन फेई चेन भी दयनीय स्थिति में थी। लॉन्ग हुई कैसे नाराज नहीं हो सकती थी? उसके होठों पर जो बत्तख थी वह अचानक उड़ गई। कृपया युवा मास्टर लॉन्ग को शांत करें, दर्द के खिलाफ अपने दांत पीसते हुए वेन फी चेन चिल्लाने में कामयाब रहे और अपने शरीर में ठंड को जबरन दबाने और बाहर निकालने के लिए अपनी वर्ल्ड क्यूई का उपयोग करना शुरू कर दिया। उसकी आवाज बेहद कमजोर थी। उसने समझाना शुरू किया, मुझे डर है कि उस महिला ने पहले से ही यहाँ कुछ चीजें स्थापित कर दी थीं।
पर्यावरण से उधार लेकर वह कुछ रहस्यमय कौशलों को सक्रिय करने और बढ़त हासिल करने में सक्षम थी। लापरवाही के एक क्षण के कारण मैंने उसे सफल होने दिया। कचरा कूड़े का एक समूह लोंग हुई ने ज़ोर से बोलने से पहले गुस्से में अपना पैर पटक दिया। केवल दो लोगों से निपटने के लिए इतने सारे लोग हैं और आप फिर भी हार गए। वेन फेई चेन के चेहरे पर गुस्से की झलक दिखाई दी, लेकिन उन्होंने अपने गुस्से को दबाते हुए कहा, हालाँकि हमें नुकसान हुआ, वह महिला निश्चित रूप से बहुत बेहतर स्थिति में नहीं है। मुझे डर है कि उसके पास और कोई वर्ल्ड क्यूई नहीं बची है। इसलिए अगर हम उन्हें अभी ढूँढने में सक्षम हैं तो वे चॉपिंग बोर्ड पर सुअर होंगे। इस योजना को क्रियान्वित करने की इच्छा रखते हुए लॉन्ग हुई ने आदेश दिया, फिर आप किसका इंतज़ार कर रहे हैं? जल्दी करें और उनका पीछा करें। स्टॉर्म हाउस के शिष्यों की ओर अपनी दृष्टि घुमाते हुए उन्होंने आदेश दिया, मैं तुम्हें खुद को बचाने का मौका दूँगा। यदि आप उस मादा को पकड़कर मेरे पास वापस लाने में सक्षम हैं तो मैं वेनफी चेन आपको यहाँ से सुरक्षित बाहर लाने का वादा करता हूँ। तभी जियानिंग चांग की आठ श्रृंखलाओं ने ब्लड ग्रुप के सभी पावर हाउस को लक्षित किया था, इसलिए यह स्टॉर्म हाउस के लोग थे जिन्हें कोई बड़ी चोट नहीं आई थी। घाटी में प्रवेश करने वाले पाँच लोगों में से किसी की भी मृत्यु नहीं हुई थी और उनकी स्थिति ब्लड ग्रुप की तुलना में बहुत बेहतर थी। क्या नू लैंग में वेन फेई चेन के आदेश के विरुद्ध जाने की हिम्मत है? विपरीत पक्ष कितना भी दुखी क्यों न दिखे, वास्तव में उनमें उनसे निपटने की पर्याप्त शक्ति नहीं है। इस समय नू लैंग ने पूछा, क्या मैं सीनियर वेन से पुष्टि कर सकता हूँ कि क्या उस महिला के पास वास्तव में जवाबी हमला करने की शक्ति नहीं है? बिल्कुल वेन फी चेन ने धैर्यपूर्वक उत्तर दिया, अब जाओ और उसका पीछा करो, यहाँ तक कि आप उसे अपने हाथों से पकड़ सकते हैं, उसे मास्टर लॉन्ग के पास वापस ला सकते हैं, ऐसा करने से आपको कई फायदे भी हो सकते हैं। ठीक है, फिर हम पीछा कर सकते हैं। नू लैंग की आँखों में पागलपन और नफरत की झलक चमक उठी। इस दिन तक पहुँचने के लिए उन्हें स्टॉर्म हाउस के शिष्यों के साथ कई खूनी लड़ाइयों से गुजरना पड़ा। रास्ते में कई लोगों की मौत हो गई और उन्होंने सभी शिष्यों को संयमित शरीर के स्तर पर खो दिया। उसका गुस्सा वेन फी चेन पर शांत नहीं हो सका, इसलिए स्वाभाविक रूप से वह इसे केवल देवेश और जियानिंग चांग पर स्थानांतरित कर सकता है। जियानिंग चांग के पास कोई ताकत नहीं बची है और उस तुच्छ देवेश को उनकी नज़रों में कैसे रखा जा सकता है? जब स्टॉर्म हाउस के लोग घनी यिन क्यूई से भरी उस पहाड़ी घाटी में गायब हो गए तो वेनफी चेन ने ब्लड ग्रुप के बाकी लोगों की ओर देखा, आप भी जाएँ, आप उस महिला को बिल्कुल भी भागने नहीं दे सकते, उसके पीछे है निश्चित रूप से एक पावर हाउस उसका समर्थन कर रहा है, अगर आज की खबर सामने आती है तो हमें भारी परेशानी होगी। हाँ, हालाँकि ये लोग भी कमज़ोर थे, लेकिन जब उनकी जान खतरे में हो तो वे केवल पीछा ही कर सकते हैं। अचानक केवल लॉन्ग हुई और वेनफी चेन ही बचे थे। लॉन्ग हुई की अभिव्यक्ति थोड़ी नरम हो गई, उसने पूछने के लिए अपना मुंह खोला, लॉर्ड वेन क्या हुआ? वेनफी चेन ने व्यंग्यपूर्वक मुस्कुराते हुए कहा, मुझे नहीं पता कि उस महिला ने कौन सी विधि का उपयोग किया था, लेकिन मेरी ताकत को क्यूई की तीन परतों द्वारा सील कर दिया गया है, जो मेरे शरीर में एक श्रृंखला बनाती है, जो मेरी ताकत और दुनिया क्यूई को बंद कर देती है। उसके पास अप्रत्याशित रूप से ऐसी विधि है। लॉन्ग हुई हैरान लग रही थी। वेन फेई चेन ने सिर हिलाया, ऐसा है, वे शिष्य भी इस मुहर का सामना नहीं कर सकते हैं, अब वे केवल अपनी मूल शक्ति का लगभग तीस प्रतिशत ही प्रदर्शित कर सकते हैं।
तो क्या करें? लॉन्ग हुई ने बेचैनी से पूछा। चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। वेनफी चेन ने अपना सिर हिलाया। मैंने स्टॉर्म हाउस के शिष्यों को धोखा नहीं दिया है। उस महिला ने इतनी मजबूत विधि का इस्तेमाल किया है और इतने लंबे समय तक उस रक्षात्मक खजाने को भी बनाए रखा है। इस वजह से विश्व की एक बूंद भी नहीं है क्यों अपने डेंटियन में बनी हुई है और वह भी मेरे द्वारा मारा गया है। उसके अंदर थोड़ी सी भी लड़ाई नहीं बची है। जब तक वह उन्हें मिलती है वह आपकी होनी चाहिए। यह सुनकर लॉन्ग हुई ने राहत की सांस ली। लॉन्ग हुई को वेनफी चेन के बारे में अच्छा आभास हो गया था क्योंकि वह उनके साथ था। वह व्यक्तिगत रूप से लॉर्ड वेन को अपने समूह में चाहता था, इसलिए उसने कहा, मैं निश्चित रूप से दादाजी को सभी दुखों के बारे में बताऊंगा। इस बार लॉर्ड वेन, मास्टर लॉन्ग को चिंता करने की जरूरत नहीं है। आखिरकार हम परिवार हैं। वेनफी चेन संतुष्ट होकर मुस्कुराए। अब मैं मास्टर लॉन्ग से मेरे लिए बौद्ध कानून की रक्षा करने के लिए कहना चाहता हूं। मैं देखना चाहता हूं कि क्या मैं यिन क्यूई की इस श्रृंखला को तोड़ सकता हूं। कोई बात नहीं। अपनी बातचीत में उन्होंने देवेश का जिक्र नहीं किया। उनकी नज़र में जिया निंगचांग एक कांटेदार अस्तित्व है और देवेश कुछ भी नहीं है। जिया निंगचांग एक गंभीर रूप से कमजोर व्यक्ति था। जब तक उसे पकड़ लिया गया, यह उनकी जीत थी। इस समय देवेश जिया निंगचांग को पहाड़ी घाटी के किनारे पर ले आया था और उसे पहाड़ में एक दरार मिली थी जो केवल कुछ फीट ऊंची और कुछ फीट गहरी थी, जिसमें वे दोनों आसानी से समा सकते थे। जिया निंग चांग को उसके अंदर बिठाकर देवेश बाहर चला गया और प्रवेश द्वार को खुली झाड़ियों से ढक दिया ताकि वह नजरों से दूर रहे। तब देवेश को उसे इतनी कसकर पकड़ना पड़ा कि ऐसा लगे जैसे वे एक व्यक्ति में पिघल गए हों। मत बोलो, कुछ लोग पीछा कर रहे हैं, देवेश ने जिया निंग चेंग को गले लगाते हुए धीरे से कहा। जिया निंग चांग पीली दिख रही थी। उसने अपनी सांसें रोकने और कोई आवाज न करने पर ध्यान केंद्रित किया। थोड़ी देर बाद नू लैंग और उसके लोग प्रवेश द्वार से गुजरे। कदमों की आवाज धीरे धीरे दूर तक जाती रही। दोनों पक्ष केवल कुछ फीट की दूरी से अलग हो गए थे, लेकिन इस रात यह घाटी घनी यिनक्यूई से भर गई थी, जिससे देवेश और जिया निंगचांग बिना पता लगाए छिप गए। नू लैंग और उसके समूह के बहुत दूर चले जाने के बाद जिया निंगचांग अंततः इसे और सहन करने में असमर्थ हो गई और खून बहने लगा। उसके मुखौटे पर रेशम तुरंत गहरे लाल रंग में बदल गया। कुछ देर पहले वेन फेई चेन के हमले ने उसे घायल कर दिया था। क्या आप ठीक हो? देवेश ने उत्सुकता से पूछा। मिश्रित दवा लेने में मेरी मदद करें, जिया निंग चांग की आवाज कमजोर लग रही थी। उसका शरीर धीरे से जमीन पर गिर गया। उसके पास अपनी उंगली हिलाने की भी पर्याप्त ताकत नहीं थी। दवा कहाँ है? मेरी गोद में। देवेश ने ढूंढने के लिए झट से उसके सीने में हाथ डाला। अगले ही पल उस पर बिजली गिरी और उसकी नजर अपनी छोटी बड़ी बहन पर पड़ी। जिया निंग चांग भी उसे देख रही है। उसके पीले रंग पर लाली का एक संकेत दिखाई देता है। उसका शरीर थोड़ा सा कांपता है। जब देवेश उसके जेड जैसे सामने के चारों ओर खोज रहा था, उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे प्रकाश उसके शरीर से होकर गुजर रहा था और उसे लकवा मार गया था। वह लगभग घटनास्थल पर बेहोश हो गए। कृपया करके रुके रहिए। देवेश जानता था कि यह भावुक होने का क्षण नहीं है। उसने यह बात जिया निंग चांग को फुसफुसाकर बताई और उसका हाथ एक बार फिर उसके कपड़ों में यौगिक दवा खोजने की कोशिश करने लगा। जिया निंग चांग ने केवल महिलाओं के बाहरी कपड़े पहने हुए थे, जिसके अंदर केवल उसकी त्वचा थी। इसे ट्रेस करते हुए देवेश के हाथों को ऐसा लगा जैसे वे उसके अमर स्थान में प्रवेश कर गए हों, जहां से लौटना इंसान भूल जाता है।
पूर्ण मुलायम उभारों की एक जोड़ी जिसमें आश्चर्यजनक लोच है, वे न तो छोटे हैं और न ही बड़े, उसकी हथेली उन्हें पूरी तरह से घेर सकती है, उसकी पांचों उंगलियां कुछ देर के लिए उसके उभारों पर घूमती हैं। हर बार जब कोई हरकत होती है तो हरकत से निकलने वाली ऊर्जा उसके शरीर को कांपने लगती है, एक दूसरे के शरीर को महसूस करते हुए। कुछ ही क्षणों के बाद देवेश और जिया निंग चांग दोनों की सांसें तेज हो जाती हैं और रक्त तेजी से बहने लगता है। देवेश अभी भी ठीक हैं, हालांकि ये मामला थोड़ा अटपटा है, वो मोटी चमड़ी वाले इंसान हैं और इसे कोई गंभीर मामला नहीं मानते। इसके विपरीत जिया निंग चांग की कमजोर आंखों में युवा प्रेम की झलक थी, हालांकि उसकी आंखों में शर्म और गुस्से के निशान भी थे। उसकी सांसों की खुशबू एक अवर्णनीय मासूमियत के साथ किसी व्यक्ति की आत्मा को भी आकर्षित करने की शक्ति रखती थी। कुछ मत सोचो, दूसरी ओर देवेश के हाथ उसके कपड़ों के अंदर आराम से टटोल रहे हैं। जिया निंग चांग अंततः इसे सहन नहीं कर सका और कमजोर आवाज में कहा, दूसरी तरफ। ओह, देवेश अंततः ठीक हो गया। इतने लंबे समय तक उसके गुप्त मार्ग में खोजता रहा और उसे नहीं मिला क्योंकि मूल रूप से वह वहां नहीं था। ये बात परेशानी वाली है। उसका दूसरा हाथ दूसरी तरफ खोजता है और अंदर गहराई तक जाता है। अंततः उसे कई बोतलें मिली। इस बीच उसे जिया निंग चांग ने कई बार हिलाया था। किसकी जरूरत है? देवेश ने पूछा। बीच की बोतल जिया निंग चांग ने चुपचाप उसकी ओर देखते हुए कमजोर ढंग से उत्तर दिया। देवेश ने जल्दी से बीच वाली बोतल निकाली। इस बोतल में से कुछ यौगिक औषधियां डालकर उसका चेहरा उठाया और जबरदस्ती उसके मुंह में दवा डाल दी। उनकी छोटी बड़ी बहन का शरीर विशेष है, उसके पास मेडिसिन स्पिरिट बॉडी है जो दवा के उपभोग के लिए इस दुनिया में सबसे अच्छी बॉडी है। वे बिना किसी दुष्प्रभाव के जितनी चाहें उतनी दवाएं खा सकते हैं। जब वह ध्यान की मुद्रा में बैठती है तो कई यौगिक दवाएं उसके पेट में प्रवेश करती हैं। इस बीच देवेश घूम जाता है और बाहर की किसी भी ध्वनि के निशान के प्रति सतर्क रहता है। लगभग आधे घंटे के बाद जिया निंग चांग धीरे धीरे ठीक हो गई। उसने अपनी आंखें खोली तो उसका चेहरा एक शर्मीली लाली से ढका हुआ था। वह मिश्रित भावनाओं के साथ देवेश की ओर देख रही थी। एक क्षण पहले जो हुआ उसके बारे में सोचने के बाद उसके गाल गर्म हो गए। हालांकि वह जानती है कि उस समय कोई विकल्प नहीं था। जिया निंग चांग को अभी भी उसमें एक छेद खोदने का मन हो रहा था। जैसे कि जिया निंग चांग की नजर को महसूस करते हुए देवेश, जो तलाश में था, ने अपना सिर घुमाया। यह देखकर कि जिया निंग चांग ने अपनी बहाली पूरी कर ली थी, वह मदद नहीं कर सका, लेकिन पूछा, क्या आप ठीक हैं? जिया निंग चांग की आंखें घबराहट से चमक उठीं। उसने जवाब देने से पहले तुरंत अपना सिर घुमाया। हालांकि मेरी जान को कोई खतरा नहीं है, लेकिन मैं कम से कम अभी नहीं लड़ पाऊंगी। वह ठीक है। देवेश के दिल की गांठ आखिरकार ढीली हुई। उसने उस अपमानजनक मामले के बारे में बहुत गहराई से सोचने की हिम्मत नहीं की, इसलिए उसने अपना सिर घुमाया और इसके बजाय पूछा, आपको यह छिपने की जगह कैसे मिली? आप कह सकते हैं कि यह स्थान बिल्कुल एक आदर्श स्थान था, तो इस कनिष्ठ भाई को अंधेरे में यह स्थान कैसे मिल गया? देवेश ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, जब आपने पहले मुझे अकेला छोड़ दिया था तो मैंने आसपास के क्षेत्र की खोज की और गलती से यह जगह मिल गई। उस समय मैंने नहीं सोचा था कि यह जगह जीवन रक्षक साबित होगी। यह सचमुच बहुत भाग्यशाली है, जिया निंग चांग ने आह भरते हुए कहा। तुम्हें अच्छा आराम करना चाहिए। जैसे ही मामला शांत हो जाएगा मैं तुम्हें यहां से ले जाऊंगा। यह कहते हुए जिया निंग चांग उदास लग रहे थे।
उसने अपना सिर हिलाया और धीरे से कहा, हम यह जगह नहीं छोड़ सकते। क्या सब कुछ किसी के कौशल और प्रयास पर निर्भर नहीं करता है तो हम यहाँ से जाने में कैसे असमर्थ हैं? देवेश हंसा। जब से मैंने नौ बादल आठ तालों को खोला है, इस पूरी पहाड़ी घाटी को सील कर दिया गया है। सुबह होने से पहले कोई भी यहाँ से भाग नहीं पाएगा। देवेश उसके शब्दों का अर्थ समझकर ठिठक गया, जब तुम मुझे छोड़कर चली गई थी तो क्या यह फॉर्मेशन तैयार करना था? जिया निंग चांग ने थोड़ा सिर हिलाया, मैं नाइन यिन ड्यू क्रिस्टल से निपटने के लिए इस संरचना का उपयोग करना चाहता था, लेकिन मुझे इसे निर्धारित समय से पहले सक्रिय करने के लिए मजबूर किया गया था। वे काली श्रृंखलाएं कहाँ बनी? देवेश ने कुछ देर पहले घटित दृश्य को याद करते हुए पूछा। हाँ, वे इससे पहले ही नहीं मारे गए होते, है ना? देवेश ने आशापूर्वक प्रश्न किया। यदि वे सभी बिजली घर मर गए तो वे इस बार निश्चित रूप से बच सकते हैं। जिया निंग चांग ने अपना सिर हिलाया, नहीं, यह संरचना उन्हें मारने में असमर्थ है, वे लोग कमजोर नहीं हैं। यह गठन उनमें से केवल एक या दो को ही खत्म कर पाएगा, ज्यादा से ज्यादा उनमें से जिनकी ताकत सबसे कम होगी। यह भी बहुत बुरा नहीं है। देवेश ने मन ही मन सोचा कि यह तो अफसोस की बात है। यह बस हालांकि यह उन्हें मारने में असमर्थ है, जंजीरों से सभी यिन क्यूई उनके शरीर पर आक्रमण कर रहे हैं, उनकी अधिकांश ताकत सील कर दी जाएगी और भोर से पहले वे अपने आप को खोलने और अपनी ताकत बहाल करने में असमर्थ होंगे। मैं यह भी सोचता हूं कि सुबह होने से पहले मैं अपनी कुछ क्यूई पुनः प्राप्त कर पाऊंगा, फिर हम एक साथ भागने में सक्षम होंगे। अचानक देवेश की आंखें आक्रामकता से भर गईं। उसने जिया निंग चांग की ओर देखा और उत्साहित स्वर में पूछा, आपने कहा था कि उनकी खेती सील कर दी गई थी, उनकी कितनी शक्ति सील की गई थी? जिया निंग चांग ने एक पल के लिए सोचा, कम से कम साठ सत्तर परसेंट। वास्तविक तात्विक सीमा पर उस बिजली घर के लिए यह लगभग अस्सी परसेंट होना चाहिए। तो इसका मतलब है कि वे अपनी विनाशकारी शक्ति का प्रदर्शन नहीं कर पाएंगे। देवेश उत्साहित लग रहा था और खुद को और अपनी सीमाओं को परखने की चाहत से भर गया था। जिया निंग चांग ने घबराकर उसकी ओर देखा, तुम क्या सोच रहे हो? भले ही उनकी ताकत सील कर दी गई हो, आप उनसे निपटने में सक्षम नहीं होंगे, इसलिए कनिष्ठ भाई कृपया जल्दबाजी न करें। उसने समझ लिया था कि देवेश क्या सोच रहा था। देवेश मुस्कुराया, उसकी आंखों में शरारत का संकेत छिपा हुआ था। उसने जवाब दिया, अगर हम कोशिश नहीं करेंगे तो हमें कैसे पता चलेगा? मत भूलो, यह वह स्थान है जहां नाइन यिन ड्यू क्रिस्टल एकत्रित होते हैं। न केवल उनकी खेती को सील कर दिया गया है, बल्कि यिन क्यूई के आक्रमण का विरोध करने के लिए उन्हें वर्ल्ड क्यूई का उपयोग करने की आवश्यकता होगी। इसलिए जैसे जैसे समय बीतता जाएगा वे धीरे धीरे कमजोर होते जाएंगे। लेकिन उनमें से बहुत सारे हैं। जिया निंग चांग ने देवेश का हाथ पकड़ा और बार बार अपना सिर हिलाया, जल्दबाजी मत करो। देवेश ने उसके हाथों को धीरे से थपथपाया, आराम करो, मुझे विश्वास है। अगर हम यहीं छिपते रहे तो देर सवेर हमें खोज लिया जाएगा। उस समय हम पीठ पर उल्टे कछुए बन जाएंगे जो केवल मृत्यु की प्रतीक्षा कर सकते हैं।
अगर हम पहल करें और हमला करें तो शायद हमारे पास एक छोटा सा मौका होगा। बिल्कुल नहीं, जिया निंग चांग ने खड़खड़ाहट की तरह अपना सिर हिलाया, मैं तुम्हारी वरिष्ठ बहन हूँ, इसलिए तुम्हें मेरी बात सुननी होगी। यदि आप अभी बाहर जाते हैं तो आपके पास विरोध करने का कोई रास्ता नहीं होगा। घाटी में यिन क्यूई आपकी विश्व क्यूई को खत्म करने के लिए पर्याप्त होगी। टीएलएन रैटल ड्रम वे खिलौने हैं जिनसे चीनी बच्चे खेलते हैं। आप ड्रम पर छोटे बॉल वाले ड्रम बनाने के लिए इसे अगल बगल हिलाते हैं। यह वास्तव में काफी मनोरंजक है। छोटी बड़ी बहन, अगर तुम जीना चाहती हो तो प्लीज मुझे मत रोको। आपने लॉन्ग हुई की मानसिकता भी देखी है और आपको पता होना चाहिए कि यदि आप उसके हाथों में पड़ गए तो आपका क्या भाग्य होगा। जिया निंग चांग का शरीर बुरी तरह कांपने लगा। चूंकि यह मामला है, मुझे ब्लॉक मत करो, देवेश ने जिया निंग चांग का हाथ झटक दिया। अगर तुम बाहर जाने की इतनी ही जिद कर रहे हो तो कम से कम यह खजाना अपने साथ ले जाओ। जिया निंग चांग ने असहाय होकर कहा। अगर देवेश जाना चाहता तो वह अपनी मौजूदा ताकत से उसे रोक नहीं पाती। वह केवल जेड पेंडेंट ही सौंप सकती थी। तुम्हें इसकी मुझसे ज्यादा जरूरत है, देवेश ने उसे साफ मना करते हुए कहा। तुम्हें मेरी चिंता नहीं करनी चाहिए। हालांकि मैं केवल प्रारंभिक तत्व के चौथे चरण में हूं, फिर भी मेरे पास अपनी विश्व क्यूई को पुनर्स्थापित करने की एक विधि है और इस पहाड़ी घाटी में यिन क्यूई मुझे प्रभावित नहीं कर सकती है। इसके विपरीत यदि कोई इस स्थान को ढूंढने में सक्षम होता तो क्या आप उन्हें रोक पाते? मैंने पहले ही अपनी कुछ वर्ल्ड क्यूई बहाल कर ली है, इसलिए मैं रक्षात्मक आर्टिफैक्ट को फिर से सक्रिय करने में सक्षम हो जाऊंगा। इसके अलावा उनकी असली ताकत पहले से ही दबी हुई है, वे मुझे धमकी नहीं दे पाएंगे। जिया निंग चांग ने कहा कि एक राहत की बात है। देवेश धीरे धीरे बाहर की ओर चल दिया। इतने लंबे समय तक खुद को रोके रखने के बाद वह आखिरकार कुछ कार्रवाई करने में सक्षम होने जा रहा था। देवेश काफी खूंखार लग रहे थे। कुछ कदम चलने के बाद देवेश अचानक रुका, फिर फुसफुसाया, छोटी बड़ी बहन, अगर सुबह तक मैं वापस नहीं आया तो जितनी जल्दी हो सके स्काई टॉवर पर लौट आना। जिया निंग चांग का दिल पसीज गया, एक अवर्णनीय दर्द उसके पूरे दिल में फैल गया। देवेश ने मुस्कुराते हुए उसे आश्वस्त किया, अगर मैं वापस आऊंगा तो क्या तुम मुझसे एक वादा करोगी? क्या वादा है? जिया निंग चांग ने अपने दिल में दर्द सहते हुए पूछा। जब मैं वापस आऊंगा तो तुम्हें बताऊंगा, देवेश ने हंसते हुए कहा। गुफा से बाहर निकलकर वह पहाड़ के नीचे की ओर उतरा। बाहर आकर उसने अपने पीछे की दरार को ढक लिया। यह जांचने के बाद कि सब कुछ ठीक से ढका हुआ है, वह अंधेरे में गायब हो गया। जिया निंग चांग को उस उजाड़ गुफा में अकेला छोड़कर सुबह होने में अभी भी तीन या चार घंटे बाकी थे, जबकि इस समय में उसे बहुत सारे दुश्मनों से निपटना था। यह निश्चित रूप से एक कठिन लड़ाई होगी। जंगल में कुछ लोग तेज गति से घूम रहे थे। कदमों की आवाज सुनकर ऐसा लग रहा था जैसे दो लोग हों। देवेश एक बड़े पेड़ के पीछे छिप गया, शांति से उनके करीब आने का इंतजार कर रहा था। उन्हें न तो पता था कि वह जोड़ा किस समूह का था और न ही उनकी खेती के स्तर के बारे में। इसलिए फिलहाल वह केवल उनका निरीक्षण कर सकता है और फिर उसके अनुसार योजना बना सकता है।
यदि वे दोनों मजबूत होते तो वह केवल उनसे बच सकता था और कमजोरी के पहले संकेत की प्रतीक्षा कर सकता था। जैसे जैसे कदमों की आवाज करीब आती गई, कोई बोला, बड़े भाई जियोंग, वे कहाँ गए थे? हमने काफी समय से उनकी तलाश की है, फिर भी हम उन्हें ढूंढ नहीं पाए हैं। दूसरे ने उत्तर दिया, जूनियर भाई, आपको चिंतित नहीं होना चाहिए। बड़े भाई नू और ब्लड ग्रुप के वे दरिंदे भी तलाश कर रहे हैं, इसलिए देवेश ज्यादा देर तक छिप नहीं पाएगा। हम केवल मोर्चा संभाले हुए हैं और शायद जैसा कि हम बोल रहे हैं, उन्होंने पहले ही देवेश और उस महिला को ढूंढ लिया है। शिष्य ने सिर हिलाया, यह अफसोस की बात है, वह लड़की वास्तव में एक सुंदरता है। लॉन्ग हुई के हाथों में पड़ना, मैं कल्पना नहीं करना चाहता कि उसके साथ कैसे खेला जाएगा। भाई जियोंग ने उपहास किया, लॉन्ग हुई एक सेक्स पागल है और कोई बड़ी उपलब्धि हासिल न कर पाने के लिए अभिशप्त है। भविष्य में जब हम मजबूत हो जाएंगे तो हमारे पास अच्छे समय होंगे। जब वह बोल रहा था, स्टॉर्म हाउस के शिष्यों के सामने कुछ फीट की दूरी पर अचानक एक आकृति प्रकट हुई। अचानक रुकते हुए वरिष्ठ भाई जियोंग चिल्लाया, वहां कौन है? बगल से हल्की हंसी सुनाई दी, क्या तुम मुझे नहीं ढूंढ रहे हो? देवेश भाई जियोंग बहुत खुश हुए। ऐसी निराशाजनक स्थिति में बिना जाल बिछाए देवेश से टकराना निश्चित रूप से भाग्यशाली था। अब उन्हें उसे बाहर निकालने के प्रयास में कोई प्रयास बर्बाद नहीं करना पड़ेगा। टीएल, क्या देवेश वह चीज है जिसका आप शिकार करते हैं? एक दुर्लभ शिकार। ओह देखो, यह देवेश है। स्पॉन दर शून्य दशमलव शून्य शून्य एक परसेंट है। हमारा सौभाग्य है। ज्योंग भाई उत्साहित हो गए, देवेश भी खुश हो गए। उनकी पहले की बातचीत से देवेश को उनकी स्थिति का पता चल गया था। स्टॉर्म हाउस समूह में पांच लोग शामिल थे। नूलैंड को छोड़कर, जो क्यूई परिवर्तन के पहले चरण में था, शेष चार शिष्य प्रारंभिक तत्व चरण में थे। इस स्तर के काश्तकारों से देवेश बिल्कुल भी नहीं डरते थे। स्टॉर्म हाउस के इन दोनों शिष्यों की देवेश से कोई दुश्मनी या शिकायत नहीं थी। हालांकि उनका पीछा करने के दौरान उनके कई भाई मारे गए थे। उनके पास बदला लेने के लिए वेन फेई चेन के खिलाफ जाने की पर्याप्त शक्ति नहीं थी, इसलिए वे केवल देवेश को ही जिम्मेदार ठहरा सकते थे उनके भाइयों की मृत्यु। उस समय व्यक्तिगत रूप से शत्रु से मिलने पर स्वाभाविक रूप से वे क्रोधित होंगे। भाई जियोंग ने मुस्कुराते हुए देवेश का आकार देखा और फिर बेरुखी से कहा, साहसी, उसने अप्रत्याशित रूप से हमें चुनौती देने की हिम्मत की। आपने जिस महिला शिष्या को बचाया था वह कहाँ है? अगर तुम मुझे हरा सकते हो तो मैं तुम्हें बताऊंगा। देवेश की अंगुलियों से चटकने की आवाज आ रही थी और उसने उन्हें मुट्ठियों में बांध लिया। अपना सिर हिलाते हुए वह धीरे धीरे उन दोनों की ओर बढ़ा। भाई जियोंग ने हंसते हुए कहा, लापरवाही से काम करते हुए कनिष्ठ भाई ने उसे सबक सिखाने के बाद सामान उठाने में मेरी मदद की। बोलते बोलते उसने अपनी कमर पर लटकती लंबी तलवार म्यान से निकाली, फिर देवेश पर हमला करने से पहले मोर्चा संभाल लिया। भाई जियोंग प्रारंभिक तत्व सीमा छठे स्तर के अभ्यासी थे। देवेश की प्रारंभिक तत्व सीमा चौथे स्तर की साधना के साथ उनमें दो स्तरों का अंतर था। उनके हाथ में एक धारदार हथियार भी था जिससे उनका फायदा और बढ़ गया।
उसने जो कदम उठाया वह केवल जांच के लिए था। भाई जियोंग को विश्वास नहीं था कि वह इस कदम से देवेश से छुटकारा पा सकेगा। अंधेरे में देवेश के सामने तलवार चमकी। देवेश बचने के लिए तेजी से किनारे की ओर चला गया। इसके बाद भाई जियोंग ने फिर से अपनी तलवार उठाई और लगातार कई बार देवेश पर हमला किया। देवेश ने उसके सभी हमलों को चकमा दे दिया। इस आदान प्रदान के बाद वे दोनों एक दूसरे से पीछे हट गए। भाई जियोंग ने हंसते हुए कहा, चावल का एक दाना महिमा का सपना देखने की हिम्मत करता है। देवेश, तुम्हारा जीवन मुझे लेना है। आना। पिछले हमलों ने उसे देवेश की ताकत के बारे में स्पष्ट समझ दे दी थी। अब जब उसे बुनियादी विचार था कि देवेश ने कैसे लड़ाई की तो वह आसानी से उसे मार सकता था। अपनी विश्व क्यूई को सक्रिय करके वरिष्ठ भाई जियोंग के ब्लेड से हवा और बिजली की आवाजें आ रही थीं। तूफानी हवा का रोना। भाई जियोंग ने अपनी तलवार जोर से घुमाई। उसकी लंबी तलवार पर रोशनी दिखाई दे रही थी, जिसके परिणामस्वरूप जैसे ही उसने अपनी तलवार घुमाई तो बिजली का एक चाप उत्पन्न हुआ। यह चाप अतुलनीय रूप से तेज था और बड़ी तेजी से देवेश की छाती की ओर बढ़ रहा था। देवेश असमर्थ रह गया इस हमले से बचें। देवेश सचमुच इस हमले से बचने में असमर्थ था, लेकिन उसके चेहरे पर घबराहट का कोई निशान नहीं था, बल्कि उसने बस अपनी हथेली ब्लेड की ओर बढ़ा दी। भाई जियोंग ने व्यंग किया। अपने दिल में वह सोच रहा था कि इस तलवार का शरीर बिजली से ढका हुआ है और आप केवल प्रारंभिक तत्व सीमा चौथे स्तर पर हैं। अगर यह आपको छूता है तो आप लकवाग्रस्त हो जाएंगे और मेरी दया पर निर्भर रहेंगे। यह सोचकर भाई जियोंग ने उस गति को बढ़ा दिया जिस गति से ब्लेड देवेश के पास आ रहा था। देवेश ने धीमी आवाज की। उसकी हथेली बिल्कुल जलती हुई लौ की तरह लाल हो गई। भाई जियोंग को अपनी ओर आते हुए एक गर्मी की लहर महसूस हुई जिसने न केवल आसपास के क्षेत्र से ठंड को दूर कर दिया बल्कि उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वह समुद्र में गिर रहा हो। आग। इससे उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वह वास्तव में आग में था। बजना। एक धात्विक ध्वनि सुनी जा सकती थी। देवेश की हथेली तलवार के ऊपर थी। जब भी उसकी हथेली बिजली के संपर्क में आती, बिजली अचानक गायब हो जाती। इस अचानक टक्कर के कारण लंबी तलवार भी अपने मूल पथ से विचलित हो गई। इससे देवेश के कंधे पर केवल खरों आई और उसे कोई चोट नहीं आई। भाई जियोंग चौंक गए। इस टकराव में उन्होंने पाया कि उनकी वर्ल्ड क्यूई उनके प्रतिद्वंद्वी के लिए बिल्कुल भी उपयुक्त नहीं थी। क्या ऐसा हो सकता है कि आखिरकार वह प्रारंभिक तत्व चतुर्थ स्तर का अभ्यासी नहीं था? क्या उसकी विश्व क्यूई वास्तव में उसकी अपनी दुनिया से अधिक केंद्रित हो सकती है? इसके अलावा एक क्षण पहले देवेश की हथेली में मौजूद वर्ल्ड क्यूई वास्तव में बहुत शुद्ध थी, अन्यथा उसकी तलवार पर गिरी बिजली को बुझाना असंभव होता। इन बातों के बारे में सोचते ही भाई जोंग असहज हो गए। अपनी तलवार उठाकर वह जल्दी से देवेश से दूर चले गए। वह दोबारा कोशिश करने से पहले अपनी क्यूई को स्थिर करने की तैयारी कर रहे थे, लेकिन क्या देवेश उन्हें यह मौका देने वाले थे? पीछे हटते समय भाई जियोंग असंतुलित हो गया। उसकी निगाहों में अब डर का निशान था। उसे अपने पेट पर मुक्के का प्रहार महसूस हुआ, फिर उसके मुंह से खून निकलने लगा। देवेश जानता था कि उसे बहुत सारे दुश्मनों से निपटने की जरूरत है, इसलिए वह इन दोनों से निपटने की जल्दी में था। उसने यांग तरल की एक बूंद का सेवन करने में भी संकोच नहीं किया। अपने प्रतिद्वंद्वी को जल्द से जल्द मारने के लिए अपने हमले में इसका इस्तेमाल किया यथासंभव। भाई जियोंग के शरीर ने हिलना बंद कर दिया और गतिहीन हो गए। एकमात्र शेष ध्वनि पूरी पहाड़ी घाटी में यिन क्यूई की चीख थी, जिसने एक भयानक माहौल भी बना दिया। स्टॉर्म हाउस के छोटे शिष्य को समझ नहीं आया कि क्या हुआ है और थोड़ी देर बाद उसने धीमी आवाज में पुकारा, जियोंग बड़े भाई, भाई।
भाई जियोंग। इससे पहले कि उसकी आवाज गिरे, भाई जियोंग का शरीर जमीन पर गिर गया। देवेश अचानक मुस्कुराया, अपने शरीर को सीधा करते हुए उसने कहा, तुम्हारे बड़े भाई जियोंग ने अभी येलो स्प्रिंग्स की सड़क पर पैर रखा है और वह आपका इंतजार कर रहा होगा। छोटा शिष्य एक अजीब सी चीख निकालने और उसके लिए दौड़ने का प्रयास करने से पहले स्तब्ध होकर देवेश को देखता रहा। उसकी ताकत भाई जियोंग से कम थी, वह केवल प्रारंभिक तत्व सीमा पांचवें स्तर पर था। देवेश ने एक ही चाल में बड़े भाई जियोंग को मार डाला था। उसके पास उससे निपटने के लिए पर्याप्त ताकत कैसे हो सकती थी? दूर भागना, देवेश ने व्यंग्य किया। पीछा करते समय उसके हाथ में जियोंग की लंबी तलवार थी। यह कहा जा सकता है कि पहाड़ी घाटी में यिन क्यूई देवेश की मदद कर रही थी। हर कोई यिन क्यूई के संक्षारक प्रभाव से पीड़ित था और उनकी ताकत कम हो गई थी। केवल देवेश ने ट्रू यांग रणनीति का अभ्यास किया था, जो यिन के लिए एक प्राकृतिक काउंटर था। क्यूई को बस इस बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं थी कि इसका असर उस पर पड़ेगा। उसे अपने परिवेश में ठंडक बिखेरने के लिए बस अपनी यांग क्यूई का थोड़ा सा उपभोग करने की आवश्यकता थी। हालांकि स्टॉर्म हाउस का युवा शिष्य प्रारंभिक तत्व सीमा पांचवें स्तर का अभ्यासी था, इस पहाड़ी घाटी में उसकी ताकत तुलनात्मक रूप से कम थी। थोड़ी देर तक उसका पीछा करने के बाद देवेश और उसके बीच की दूरी काफी कम हो गई। अब वह महज दस फीट की दूरी पर था। यह दूरी काफी करीब थी। देवेश ने दौड़ते समय लंबी तलवार फेंकी, हवा के कटने की आवाज सुनाई दी। युवा शिष्य ने चकमा देने के इरादे से एक मूवमेंट मार्शल आर्ट शुरू किया, लेकिन अपने कौशल को पूरा करने के लिए पर्याप्त समय के बिना दस फीट की दूरी शून्य हो गई थी। बचने का कोई रास्ता न देखकर स्टॉर्म हाउस का शिष्य निर्णायक बन गया। तेजी से मुड़कर उसने अपना हथियार निकाल लिया, लेकिन उसने केवल चमकदार लाल रोशनी की एक लकीर को अपने रास्ते पर आते देखा। लगभग सहज भाव से उसने उसे रोकने के लिए अपनी लंबी तलवार को अपने शरीर पर पार कर लिया। आक्रमण! बैंग बैंग! चमकीले लाल हथियार ने उसकी तलवार को ऐसे काट दिया जैसे चाकू टोफू को काटता है। उसका हथियार तुरंत आधा कट गया। अगले ही पल उसे लगा कि उसकी गर्दन गर्म हो रही है। हालांकि अब वह अलग अलग दिशाओं के बीच अंतर करने में सक्षम नहीं था और नीचे गिर गया। देवेश रुक गया। उसकी उंगलियों में चमकदार लाल लंबी तलवार थी जिससे खून टपक रहा था। स्टॉर्म हाउस का शिष्य लुढ़क गया। वह देवेश को घूर रहा था। वह एक आवाज भी नहीं निकाल पा रहा था। एक पल के बाद अचानक उसका सिर फट गया और ऐसा लगा जैसे आसमान से खूनी बारिश हो रही हो। वे दोनों मर चुके थे। उसने यह लड़ाई आसानी से जीत ली थी। उसे सुनहरे कंकाल का उपयोग करने की भी आवश्यकता नहीं थी और वह अभी भी उनसे निपटने में सक्षम था। पिछली लड़ाइयों में देवेश को हर बार दुश्मन से लड़ने के लिए उस रहस्यमय कौशल पर भरोसा करना पड़ता था, लेकिन इस बार उन्होंने पाया कि उस रहस्यमय कौशल का उपयोग किए बिना भी वह अपने से उच्च स्तर के साधना स्तर वाले लोगों से लड़ने में सक्षम थे। देवेश ने सोचा कि अपनी ताकत को दोबारा परखना जरूरी है। देवेश घटनास्थल से निकलने ही वाला था, हालांकि उसे अपने वर्तमान स्थान के दोनों ओर से हवा के कारण कपड़ों के फड़फड़ाने की आवाज सुनाई दे रही थी। बाईं ओर से ऐसा लग रहा था जैसे दो लोग आ रहे हों, जबकि दाईं ओर से केवल ऐसा लग रहा था जैसे एक व्यक्ति था।
यह युवा शिष्य द्वारा की गई अजीब आवाज वाली चीख थी जिसने उन्हें आकर्षित किया था। देवेश छिपना चाहता था, लेकिन एक पल ध्यान से सोचने के बाद वह बाईं ओर से आ रही आवाज पर तेजी से छिप गया। उसने सोचा था, ये स्टॉर्म हाउस के बाकी तीन शिष्य थे। उन्होंने सोचा था कि अलग अलग दिखना ज्यादा कारगर होगा, इसलिए वे एक दूसरे से अलग हो गए थे, लेकिन फिर भी एक दूसरे से बहुत दूर नहीं गए। अब बाकी तीन आ रहे थे, स्वाभाविक रूप से वही हुआ जो उसने चाहा था। स्टॉर्म हाउस शिष्यों की ताकत ब्लड ग्रुप के शिष्यों की ताकत से बहुत कम थी। ऐसा केवल इतना था कि इन तीन लोगों के बीच केवल नु लैंग ही क्यूई परिवर्तन के पहले चरण में था। इसलिए यदि वह उन्हें नीचे ले जाना चाहे तो यह थोड़ा अधिक परेशानी भरा होगा। इसलिए देवेश को पहले स्टॉर्म हाउस के अन्य दो शिष्यों से निपटने की जरूरत थी जो केवल प्रारंभिक तत्व चरण में थे, इससे पहले कि वह नु लैंग से लड़ने में अपना पूरा दिल लगा सके। खुद को देखते हुए देवेश ने सोचा कि क्या वह क्यूई को बदलने वाले अभ्यासी के खिलाफ लड़ सकता है। यह सोचकर देवेश का खून खौलने लगा। देवेश ने जो भविष्यवाणी की थी वह सही थी। जो दो शिष्य बाईं ओर से आए थे वे वास्तव में स्टॉर्म हाउस शिष्य थे। उनकी खेती भी अन्य दो के समान ही थी जिन्हें उसने मार डाला था, भले ही उन्हें मजबूत माना जा सकता हो, लेकिन वे विशेष रूप से मजबूत नहीं थे। अपने कनिष्ठ भाइयों की चीखें सुनकर वे उस दिशा में दौड़े जहां से उन्होंने उसे सुना था। हालांकि इससे पहले कि वे दोनों आवाज के स्थान पर पहुंच पाते, पहले ही किसी को उड़ा दिया गया था। कौन? अपने ट्रैक पर रुकते हुए स्टॉर्म हाउस के दो शिष्य सतर्क हो गए। जवाब न देते हुए देवेश ने अपनी गति तेज कर दी और खुद को उन पर फेंक दिया। देवेश की हत्या के इरादे और दुश्मनी को भांपते हुए वे दोनों प्रतिक्रिया करने में कैसे असमर्थ हो सकते थे। वे तुरंत चिल्लाए, यह देवेश है। जैसे ही उन्होंने बोलना समाप्त किया, उनके हथियार उनके हाथों में आ गए। एक दाईं ओर से, एक बाईं ओर से वे देवेश की ओर लपके। देवेश की युद्ध भावना जागृत होने के कारण उन्होंने बिना किसी डर के उनके हमलों का सामना किया। बिजली की तरह तेजी से खून से लाल ब्लेड एक बार फिर उसके हाथों में दिखाई दिया और उसने हमलावरों में से एक को निशाना बनाया। जिस शिष्य पर हमला किया जा रहा था उसने आने वाले हमले को रोकने के लिए अपना ब्लेड उठाया, लेकिन उसका साधारण दर्जे का हथियार कैसे संभव हो सकता था? यांग क्यूई की एक बूंद से तुलना करें। जैसे ही दोनों ब्लेड मिले, स्टॉर्म हाउस शिष्य का ब्लेड दो टुकड़ों में टूट गया। शुक्र है कि उसकी प्रतिक्रियाएं इतनी तेज थीं कि वह उस जानलेवा हमले से तुरंत बच गया, क्योंकि इससे उसकी पसली का ऊपरी हिस्सा छू गया था। शिन, उसकी पसली से ब्लेड टकराने की आवाज आई। संबंधित शिष्य पीड़ा में चिल्लाया। ऐसा महसूस हुआ मानो धातु का कोई धधकता हुआ टुकड़ा उसे दाग रहा हो। जले हुए मांस का स्वाद तुरंत हवा में महसूस किया जा सकता था। टीएल ओह बुरा। बड़े भाई दूसरे व्यक्ति का रंगरूप बहुत बदल गया क्योंकि उसने तुरंत अपना पिछला हमला वापस ले लिया। इस जीवन या मृत्यु की स्थिति में उसने खुद का पुनर्मूल्यांकन किया और महसूस किया कि उसने खुद को देवेश के निशाने पर रख दिया है।
देवेश उन पर कैसे दयालु हो सकता था? ब्लेड के टूटने के ठीक बाद देवेश ने स्टॉर्म हाउस शिष्य के सौर जाल की ओर एक हथेली का प्रहार किया, जिससे उग्र गर्म वर्ल्ड क्यूई उसके शरीर में प्रवेश कर गया। एक बार जब वर्ल्ड क्यूई उसके शरीर में प्रवेश कर गया तो पीछे की ओर उड़ते ही उस व्यक्ति की आँखें बाहर निकल आईं। जमीन पर उतरते हुए उसने सभी गतिविधियां बंद करने से पहले कुछ बार झटके मारे। एक पल में उसने स्टॉर्म हाउस के एक और शिष्य को मार डाला था और वह मृत्यु उसके पिछले वरिष्ठ भाई की मृत्यु से कहीं अधिक तेज थी। इससे पहले कि देवेश एक और हमला शुरू कर पाता, स्टॉर्म हाउस के दूसरे शिष्य, जो अभी भी जीवित था, ने अपना ब्लेड घुमाया। चकमा देने में असमर्थ देवेश ने स्ट्राइक प्राप्त करने की तैयारी में अपनी सारी मांसपेशियों को तनावग्रस्त कर दिया। शुआ। जैसे ही ब्लेड रोशनी से चमका, उसने उसके पेट के हिस्से को काट दिया। उस घाव से तुरंत उसके पूरे शरीर में दर्द भड़क उठा और खून बहने लगा। लेकिन देवेश फिर भी अविचल रहा। जैसे ही उसने अपना सिर उस शिष्य की ओर घुमाया, वह और अधिक क्रूर और खून का प्यासा हो गया। उस व्यक्ति ने स्वयं अपनी आंखों के सामने अपने कनिष्ठ भाई की हत्या होते देखी थी, तो वह किसी और चीज के बारे में कैसे सोच सकता है? अपने छोटे भाई की मौत का बदला लेने के लिए उसके मन में उसी वक्त देवेश की हत्या करने का ख्याल आया था। अपने पहले टुकड़े के तुरंत बाद उसने फिर से अपनी तलवार उठाई और इस बार उसने सीधे देवेश के गले पर निशाना साधा। देवेश ने आने वाले प्रहार को रोकने के लिए केवल अपना हाथ उठाया। ब्लेड के कारण उसकी बाह पर एक इंच लंबा घाव हो गया, जिसे केवल उसकी हड्डी ने रोक दिया और आगे नहीं घुस सका। हे हे, जैसे ही खून टपका, देवेश केवल व्यंग्यपूर्वक हंसा। टीएल, मुझे देवेश की मानसिक स्थिति की चिंता होने लगी है। अंधेरे में हाथी दांत सफेद दांतों का एक सेट दिखाई दिया। वे रात्रि शिकारी के दांतों के समान थे। वर्तमान देवेश ने सिर से पांव तक राक्षसी आभा बिखेरी। देवेश शातिर, उत्तेजित और राक्षसी आभा बिखेर रहा था। वह मुस्कान अकेले ही उसे देखने वाले को डर से कांपने पर मजबूर कर देगी। आप उस जीवित स्टॉर्म हाउस शिष्य को पहले कभी उसके जैसे किसी व्यक्ति को देखने का अवसर कैसे मिला होगा? दो घाव खाने के बाद भी वह मुस्कुरा सकते थे। क्या यह व्यक्ति पागल था? उसका दिमाग खराब हो गया था, वह केवल पीछे हटना चाहता था। इस डेथ मैच में अकेले प्रतिद्वंद्वी की आभा से भयभीत होकर वह संभवतः जीवित रहने की उम्मीद कैसे कर सकता है? देवेश का पैर तुरंत उसके क्रॉच को निशाना बनाते हुए उड़ गया। कुछ टूटने की आवाज आई। वह व्यक्ति तुरंत अपनी पीठ झुकाई और घुटनों के बल गिर गया। उसका चेहरा घातक रूप से पीला पड़ गया। देवेश ने तेजी से अपनी बाह में घुसी तलवार निकाली और काम पूरा करने के लिए उसे नीचे घुमाया। उसने दो और लोगों को मार डाला था। शुआ तब तक ऐसा नहीं हुआ था कि दाहिनी ओर से तेजी से भागता हुआ व्यक्ति आखिरकार घटनास्थल पर पहुंच ही गया। यह नू लैंग था। स्टॉर्म हाउस के पांच शिष्य तीन समूहों में विभाजित हो गए थे और आसपास के क्षेत्र में देवेश और जिया निंगचांग के पैरों के निशान खोज रहे थे। अप्रत्याशित रूप से उन्हें देवेश ने एक एक करके खत्म कर दिया। दृश्य पर नजर डालते ही नू लैंग ने देखा कि उसके दो कनिष्ठ भाई जमीन पर मृत पड़े हैं।
एक पल में वह पलटा और बहुत क्रोधित स्वर में बोला, क्या तुमने ही उन्हें मार डाला? देवेश ने सिर घुमाया। उसकी उस विक्षिप्त दृष्टि के भीतर एक शांत और एकत्रित शीतलता थी। ऐसा लगता है जैसे हर किसी ने तुम्हें कम आंका था। वास्तव में आपके पास ऐसी क्षमताएं थीं। उसकी अभिव्यक्ति धुंधली थी। नू लैंग ने जबरन उसके भीतर के गुस्से को दबा दिया। गहरी सांस लेते हुए उसने गंभीरता से कहा, मुझे तुमसे कुछ पूछना है। पूछने की जरूरत नहीं है। नू ताओ और चेन शाओ फेंग मेरे द्वारा मारे गए। आपने सही अनुमान लगाया। यह वास्तव में आप ही थे। नू लैंग का शरीर अचानक कांपने लगा। उसे हमेशा यह आशा रहती थी कि उसका छोटा भाई खेलते समय खो गया है। हालांकि वास्तव में ऐसा होने की संभावना बहुत कम थी, फिर भी यह एक आशा थी जिस पर वह कायम था। लेकिन अब आशा की वह किरण देवेश ने तोड़ दी थी। उन्होंने व्यक्तिगत रूप से स्वीकार किया था कि उनके छोटे भाई के लापता होने का संबंध उनसे था और उन्होंने वास्तव में उसे मार डाला था। वे मुझे मारना चाहते थे, इसलिए स्वाभाविक रूप से मुझे भी उन्हें मारने का अधिकार था। देवेश थोड़ा अधीर लग रहा था। चलो अब और बकवास मत करो, चलो लड़ाई करे। अच्छा अच्छा अच्छा। नू लैंग का हत्या का इरादा उबल रहा था और उसने जहर से टपकती आवाज में देवेश से कहा, चूंकि तुमने कार्रवाई करने का साहस किया और इसे स्वीकार करने का साहस किया, तो मैं अब और नहीं कहूंगा। आज मैं आपके जीवन का उपयोग उन लोगों के लिए बलिदान के रूप में करूंगा जो मर गए हैं। शब्दों के बीच नू लैंड ने खुद को तैयार किया और आगे बढ़ गया। उसका शरीर टिमटिमाता हुआ एक पल में किया यान के सामने आ गया। उसका हाथ चील के पंजे की तरह मुड़ा। उसने देवेश के गले पर क्षैतिज रूप से वार किया। किया यान की अभिव्यक्ति कठोर हो गई। एक क्यूई रूपांतरित करने वाले चरण अभ्यासी की शक्ति वास्तव में प्रारंभिक तत्व चरण में किसी से तुलनीय नहीं थी। वास्तव में उनकी शक्ति की तुलना नहीं की जा सकती। झट से देवेश पीछे की ओर झुक गया और अपने हाथों से अपना गला ढक लिया। महत्वपूर्ण क्षेत्र। नूलैंड केवल ठंडे स्वर में मुस्कुराया और उसकी पांचों उंगलियां वास्तव में बीच में ही दिशाएं बदल गईं, सीधे नीचे की ओर निशाना लगाना। वाह! देवेश कुछ कदम पीछे चला गया। नीचे देखने पर उसने देखा कि उसके कपड़े फटे हुए हैं और उसके पेट पर खून से सने पंजों जैसे पांच निशान हैं। इन निशानों के साथ उसे महसूस हुआ कि एक अजीब सी ऊर्जा उसमें प्रवेश कर रही है। अपनी सच्ची यांग रणनीति को सक्रिय करते हुए उसने तुरंत उस अजीब ऊर्जा को भंग कर दिया। महज प्रारंभिक तत्व चौथे चरण का अभ्यास करता वास्तव में मेरे सामने अभिमानपूर्ण व्यवहार करने का साहस करता है। मैं तुम्हें जल्दी से नहीं मारूंगा, बल्कि तुम्हें इस हद तक पीड़ा दूंगा कि तुम चाहोगे कि तुम मर जाओ, लेकिन नहीं मर पाओगे। अपनी सफल हड़ताल के साथ नूलैंड की अभिव्यक्ति और अधिक भयावह हो गई। एक शानदार स्ट्राइक और फैंसी फुटवर्क, आप एक लड़की की तरह लड़ते हैं। शर्म नहीं आती। देवेश ने तुरंत अपने मैले कुचैले कपड़े फाड़ दिए और अपना दुबला पतला और सिकुड़ा हुआ शरीर दिखाते हुए उसका मजाक उड़ाया। नूलैंड का चेहरा लाल हो गया, लेकिन वह जवाब नहीं दे सका। उसे पंजा कला का प्रशिक्षण लेने के लिए किसने कहा? यह सचमुच कोई सुंदर कला नहीं थी।
हाथी दांत जैसी तीखी जीभ, मुझे आशा है कि बाद में आप दया की भीख नहीं मांगेंगे। नु लैंग शब्दों से युद्ध नहीं करना चाहता था। उसने अपने दोनों हाथों को घुमाते हुए बांस के पंजों का आकार ले लिया और एक बार फिर उसने देवेश पर हमला करना शुरू कर दिया। क्या ख्याल है कि तुम भी मेरी मुट्ठियों की ताकत का स्वाद चखोगे? जोर से हंसते हुए देवेश उन दोनों पंजों से आमने सामने मिलने के लिए आगे बढ़ा। आप अपने आप को ज्यादा महत्व देते हैं, नु लैंग ठंडे स्वर में हंसा। क्यूई परिवर्तन के चरण में उसकी खेती के साथ भले ही वह एक चट्टान हो, वह अभी भी इसे पार कर सकता था। तो वह प्रारंभिक तत्व चौथे चरण में किसी के साथ ऐसा कैसे नहीं कर सकता? उनके बीच की जगह में उनके हाथ एक साथ बंद हो गए। देवेश की मुट्ठी ने नू लैंग के हाथों पर जोरदार हमला किया था, लेकिन उन दोनों ने एक दूसरे के हमले को पकड़ लिया था और दूसरे को पीछे हटने से रोकने के लिए उंगलियों को आपस में जोड़ लिया था। इस समय उन दोनों से विश्व क्यूई एक साथ फूट पड़ी, उनकी हथेलियों के भीतर भयंकर रूप से टकरा गई। क्या नु लैंग आश्चर्यचकित था। उसने पाया कि देवेश की वर्ल्ड क्यूई उसकी तुलना में अधिक दबंग थी और वह लंबे समय तक इसका विरोध करने में सक्षम नहीं था। यह कैसे संभव है? उनकी ताकत में अंतर इतना ज्यादा था कि देवेश के लिए खतरा बनना नामुमकिन था। लेकिन सामने आए तथ्यों को देखकर ऐसा लग रहा था कि वह लापरवाही बर्दाश्त नहीं कर सकते। अगर उसने अब पीछे हटने से इनकार कर दिया तो शायद उसकी उंगलियां जलकर खाक हो जाएंगी। यह सोचते हुए नूलैंग जल्दी से पीछे हट गया और कई फीट पीछे कूद गया। जब वह पीछे हट रहा था तो उसने झट से देवेश की जलती हुई गर्म वर्ल्ड क्यूई को घोल दिया जो उसके शरीर पर आक्रमण कर रही थी। देवेश को देखकर नूलैंग और भी आश्चर्यचकित हो गया क्योंकि उसकी चाल देवेश की एक भी उंगली को तोड़ने में विफल रही थी। हालांकि देवेश की उंगलियों में छेद थे, लेकिन यह योजना के अनुसार नहीं हुआ था। एक पल पहले पकड़ के साथ उसे देवेश की मुट्ठी को तोड़ने में सक्षम होना चाहिए था। इस लड़के के पास सचमुच कुछ तरीके हैं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं कि मेरे सभी भाई उसके द्वारा मारे गए। ऐसा लगता है कि आखिरकार यह सिर्फ किस्मत का ही नतीजा नहीं था। नुलैंड को गंभीर होने के लिए मजबूर होना पड़ा। देवेश ने अपने हाथों की ओर देखने के बाद अपनी मुट्ठी हिलाई। जब उसने अपना सिर उठाया तो उसकी आंखों में और भी अधिक उत्साह और प्रत्याशा थी। इस युद्ध के परिणाम की अनिश्चितता ने उसके खून को उत्साह से खौला दिया था, घाव के दर्द को महसूस किया था, दुश्मन के दबाव को महसूस किया था। इन सबने देवेश की अदम्य इच्छा शक्ति को जागृत कर दिया था। जीतने की अदम्य इच्छा और आगे बढ़ने का दृढ़ संकल्प, केवल यही उसकी रहस्यमय मार्शल आर्ट को जागृत करेगा। आखिरकार वह क्षण आ गया। देवेश को अब अपनी ताकत दबाने की जरूरत नहीं थी। उसकी हड्डियों की गहराई से एक उबलती गर्म शक्ति देवेश में प्रवाहित हो रही थी। इस शक्ति से देवेश को बिल्कुल नया इंसान जैसा महसूस हुआ। इससे पहले उन्होंने हमेशा गलती से अपनी अदम्य इच्छा शक्ति को ट्रिगर कर दिया था। उस दौरान वह थोड़ा असमंजस में पड़ जाता था, क्योंकि भले ही वह जीत जाता था लेकिन उसे अपनी जीत का कारण समझ नहीं आता था। इससे आसपास के लोग भी हतप्रभ रह जाते थे। लेकिन इस बार यह अलग था। वह महसूस कर सकता था कि उसकी हड्डियों से बड़ी मात्रा में ऊर्जा उसकी शिरोबिंदु में प्रवाहित हो रही है, जो उसके मांस और रक्त को पोषण दे रही है, उसकी ताकत को पागलपन से बढ़ावा दे रही है।
फिर से आओ, देवेश जंगल में एक शीर्ष शिकारी की तरह था। उसकी आँखें नू लैंग को हठपूर्वक घूर रही थीं। देवेश ने गोली की तरह आगे बढ़कर मुक्का मारा। यह एक क्षण पहले की तरह ही एक बुनियादी मुक्का था। मृत्यु को प्रणाम नू लैंग ने व्यंग्य किया। हालाँकि वह देवेश की वर्ल्ड क्यूई से आश्चर्यचकित था। देवेश की ताकत के आधार पर वह उसे चोट नहीं पहुँचा पाएगा। जब तक वह अपनी मुट्ठी प्राप्त करने और अपनी विश्व क्यूई को भंग करने में सक्षम है, तब तक उसके लिए घायल होना असंभव होगा। देवेश एक बार फिर मेरे हाथों घायल हो जाएगा। ठीक एक पल पहले की तरह, बस इस बार उसकी पूरी मुट्ठी कुचल जाएगी। कहा जा सकता है कि देवेश ने काफी जल्दबाजी वाला तरीका चुना था। नू लैंग इस एक्सचेंज को जीतने की अपनी क्षमता में आश्वस्त दिखे। नू लैंग ने व्यंग्य करते हुए पिछली बार की तरह ही देवेश की मुट्ठी पकड़ ली। दूसरे टकराव में नू लैंग को लगा कि कुछ ठीक नहीं है, क्योंकि देवेश की मुट्ठी की ताकत एक क्षण पहले के मुक्के से अधिक हो गई थी, उसमें मौजूद वर्ल्ड क्यू भी पहले से अधिक उग्र हो गई थी। देवेश की ताकत अचानक प्रारंभिक तत्व पाँचवें स्तर पर पहुँच गई। लेकिन यह कैसे संभव हुआ? चाहे प्रारंभिक तत्व चौथे स्तर के अभ्यासी हों या पाँचवें स्तर के, उसकी नज़र में वे आम लोगों की तरह थे, वे उसे धमकी नहीं दे सकते थे, बल्कि थोड़े प्रयास से ही उन्हें मारा जा सकता था। इस भिड़ंत में देवेश के हाथ पर लगी चोट गंभीर होती जा रही थी। खून टपकने लगा और देवेश पीछे हट गया। नू लैंग तेजी से पीछा कर रहा था, उसकी उंगलियाँ हवा में चीखने की आवाज के साथ काट रही थीं। अंधेरे में नू लैंग बार बार देवेश पर हमला कर रहा था। देवेश चुपचाप नू लैंग के हमलों से बच रहा था। जब नू लैंग हमला कर रहा था तो देवेश लयबद्ध तरीके से अपनी मुट्ठियों, बाईं मुट्ठी और फिर दाहिनी मुट्ठी से जवाबी हमला कर रहा था। हालाँकि उसके हाथों की चोटें हल्की नहीं थीं, फिर भी वह नू लैंग के सभी हमलों को रोकने में सक्षम था। वह नू लैंग को अपनी जान लेने का मौका नहीं दे सकता था। अंधेरी रात में एक के बाद एक धीमी थपथपाहट की आवाजें आने लगीं। हर आवाज के साथ देवेश का शरीर कई कदम पीछे गिर जाता। उनके हाथ की चोट लगातार गंभीर होती जा रही थी, लेकिन उसकी आँखों में घबराहट का जरा भी संकेत नहीं था, बल्कि एक दृढ़ संकल्प था। इस लड़ाई को जीतने की इच्छा उसके दिल में पैदा हो गई थी। वह बस हमला करने के लिए सही समय का इंतजार कर रहा था। यह संभव ही कैसे है? नू लैंग पूरी तरह से सदमे में आ गई थी। हालाँकि फिलहाल ऐसा लग रहा था कि नू लैंग का पलड़ा भारी है। आखिरकार देवेश की तुलना में वह एक पूरी सीमा ऊपर था। अगर वह अभी भी बढ़त हासिल करने में असमर्थ था तो उसने इतने वर्षों का अभ्यास व्यर्थ में किया। नू लैंग ने अपना थूक निगल लिया। देवेश की गर्म वर्ल्ड क्यूई से उसकी दसों उंगलियाँ जल गई थीं। उसकी प्रत्येक उंगलियाँ फफोले से ढकी हुई थीं। उसकी उंगलियाँ ऐसा महसूस कर रही थीं जैसे उनमें लगातार आग लग रही हो। चूँकि किसी की उंगलियाँ उसके दिल से जुड़ी होती हैं, इसलिए उसकी उंगलियाँ हिलाने से दर्द के कारण उसका दिल ठंडा हो जाता है। अगर बात इतनी ही होती तो नू लैंग को झटका नहीं लगता। जिस बात ने उन्हें सचमुच चौंका दिया वह थी देवेश की ताकत। अपने पहले टकराव में देवेश केवल एक तुच्छ प्रारंभिक तत्व चतुर्थ स्तर का अभ्यासी था। ऐसा स्तर उसे डराने के लिए पर्याप्त नहीं था। लेकिन अपने दूसरे टकराव के दौरान उन्होंने प्रारंभिक तत्व पाँचवें स्तर को हासिल कर लिया था। चौथे संघर्ष में उसकी ताकत एक बार फिर बढ़ गई थी। वह प्रारंभिक तत्व छठे स्तर पर पहुँच गया था।
सातवीं टक्कर में वह प्रारंभिक तत्व सातवें स्तर पर पहुँच गया। बारहवें संघर्ष में वह प्रारंभिक तत्व आठवें स्तर पर पहुँच गया। जैसे जैसे वह लड़ता जाता है, उसकी ताकत बढ़ती जाती है, जो कि बहुत ही धूर्त, अनोखी और अकल्पनीय बात है। इसके अलावा ताकत में यह बढ़ोतरी रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। नुलैंग निराश हो गया था। वह नहीं जानता था कि देवेश अपनी ताकत बढ़ा सकता है और न ही वह किस हद तक बढ़ा सकता है। यदि वह जारी रहा और क्यूई परिवर्तन चरण तक पहुँच गया तो वह जीतने की उम्मीद नहीं कर सकता था, क्योंकि देवेश की विश्व क्यूई बहुत अधिक प्रभावशाली थी। काफी समय बीत जाने के बाद नुलैंग को एहसास हुआ कि वह सीधे देवेश का सामना करने में असमर्थ है। नुलैंग कोई मंदबुद्धि व्यक्ति नहीं था। हर टकराव के साथ देवेश का शरीर स्थिर होता जा रहा था। वह अब चट्टान की तरह स्थिर हो गया था, एक ही स्थान पर निश्चल खड़ा था। इसके विपरीत प्रत्येक हमले के बाद नुलैंग को अधिक से अधिक मात्रा में प्रतिक्रिया का सामना करना पड़ रहा था। नुलैंग केवल अपनी चपलता और अपनी लचीली शैली का उपयोग करके देवेश में कमजोरी तलाशने के लिए देवेश पर एक घातक प्रहार करने का प्रयास कर सकता था। लेकिन देवेश का बचाव इतना जबरदस्त था कि कोई कमजोरी नजर ही नहीं आई। प्रारंभिक तत्व नौवें स्तर। नुलैंग की आँखें कांप उठीं। उन्होंने पाया कि प्रत्येक टकराव के साथ देवेश की ताकत वास्तव में दूसरे स्तर पर चढ़ गई। यह सीधे प्रारंभिक तत्व सीमा के शिखर पर चढ़ गया था। लेकिन इसके साथ ही उनकी विश्व क्यूई अंतः शांत हो गई, अब इसमें वृद्धि जारी नहीं रही। इसके साथ ही नुलैंग ने अंतः राहत की सांस ली। हालाँकि वह केवल क्यूई परिवर्तन चरण के पहले स्तर पर था, जो प्रारंभिक तत्व शिखर की तुलना में सिर्फ एक स्तर अधिक था। केवल एक स्तर का यह छोटा अंतर ताकत के मामले में एक बड़े अंतर का प्रतिनिधित्व करता था। इसलिए नुलैंग को देवेश के खिलाफ घातक प्रहार करने में सक्षम होने का विश्वास था। उन्होंने एक यौगिक दवा खाकर अपनी ताकत बढ़ाई, जिसके बारे में उन्हें नहीं पता था। लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि उसने कौन सी यौगिक दवा खाई, परिणाम निश्चित रूप से होंगे। देवेश मूल रूप से प्रारंभिक तत्व चरण चौथे स्तर पर था। इस प्रकार वर्ल्ड क्यूई की उसकी वर्तमान भंडारण क्षमता अभी भी यहीं तक सीमित थी। वह वास्तव में प्रारंभिक तत्व शिखर स्तर के किसी व्यक्ति के रूप में वर्ल्ड क्यूई की समान मात्रा को संग्रहित करने में असमर्थ था। नुलैंग को बस तब तक इंतजार करना था जब तक कि देवेश की ताकत खत्म न हो जाए और फिर वह एक घातक प्रहार करने में सक्षम हो जाए। जैसे ही नुलैंग ने अपनी योजना बनाई, देवेश ने अचानक अपनी भौहें सिकोड़ते हुए सारी गतिविधि रोक दी। ऐसा प्रतीत हुआ जैसे वह किसी गहरे विचार में था। अगले ही पल एक दहाड़ गूंज उठी और अंधेरे के भीतर से एक तीव्र गर्म चमक फूट पड़ी। इससे नुलैंग डर गया और वह भ्रमित हो गया। देवेश की ओर देखने पर उसने देखा कि उसके शरीर का ऊपरी हिस्सा आग की लपटों के रूप में प्रचंड रोशनी से ढका हुआ था। वे असली लपटें नहीं थीं, बल्कि यांग क्यूई जैसी दिखती थीं जब वह एक निश्चित स्तर की एकाग्रता तक पहुँच गई थीं। धधकती गर्म वर्ल्ड क्यूई ने देवेश के चारों ओर जला दिया, जिससे गर्मी की लहरें पहाड़ी घाटी में फैल गईं।
यिन क्यूई ने ऐसी प्रतिक्रिया व्यक्त की जैसे उसे अपने सबसे बुरे सपने का सामना करना पड़ा हो, क्योंकि वह अब यांग क्यूई से प्रभावित क्षेत्र के आसपास सघन नहीं हो सकती थी। धधकती हुई विश्व क्यूई की रोशनी के कारण देवेश का ऊपरी शरीर अस्पष्ट हो गया। यह उसकी मांसपेशियों को शुद्ध और बाँध रहा था, चारों ओर फैलते हुए अनियंत्रित दिखाई दे रहा था। उसकी दोनों मुट्ठियाँ खून से लथपथ और क्षतविक्षत थीं, उसके पेट पर 30 सेंटीमीटर लंबा घाव था, जिससे अभी भी खून बह रहा था। उसका क्षतविक्षत शरीर देखने में भयानक लग रहा था, उसकी दोनों आँखें भी लाल हो गई थीं। वह एक ऐसे जानवर की तरह दिखाई दे रहा था जो खून की प्यास और पागलपन की अंतिम मात्रा से आभा बिखेर रहा था। सचमुच एक राक्षसी आभा। नुलैंग का चेहरा उतर गया क्योंकि वह जल्दी से कुछ कदम पीछे चला गया और चिल्लाया, निडर जादू। उसने सोचा कि लड़ाई के दौरान देवेश ने अपनी वर्ल्ड क्यूई पर नियंत्रण खो दिया था और उसने अपनी वर्ल्ड क्यूई को अपने दिमाग को नियंत्रित करने की अनुमति दे दी थी। लेकिन क्या यह स्थिति केवल तभी उत्पन्न नहीं होनी चाहिए जब कोई अभ्यासी क्यूई परिवर्तन चरण तक पहुँच जाए? वह महज प्रारंभिक तत्व मंचन अभ्यासी था, तो यह उसके साथ कैसे संभव हो सकता है? निडर जादू, देवेश ने सिर झुकाकर प्रश्नवाचक दृष्टि से देखा। हालाँकि उसकी आँखों में गुस्से के निशान दिख रहे थे, फिर भी उसकी अभिव्यक्ति ठंडी और उदासीन थी, जैसे कि उसे किसी पागल जादू ने जहर नहीं दिया हो। तुम्हारी नजर बहुत अदूरदर्शी है। अपना कथन समाप्त करते हुए उसके पूरे शरीर पर विश्व क्यूई हट गई। अब आग की लपटों से प्रचंड प्रचंड चमक नहीं रह गई थी। वे तब तक सिकुड़ती गईं जब तक कि उन्होंने केवल उसकी दो मुट्ठियों को ही नहीं ढक दिया और उन पर धधकती यांग वर्ल्ड क्यूई की परत चढ़ा दी। देखने में ऐसा लग रहा था मानो वे दो मुट्ठियां दो छोटी छोटी धधकती आग पर चिपक रही हों। हालाँकि आग की लपटें डगमगा रही थीं, फिर भी वे बेजोड़ तीव्रता से जलती रहीं। आप अभी भी सचेत हैं, हतप्रभ होकर नुलैंग ने देवेश की ओर देखा और उसकी आँखों में मानवता का एक टुकड़ा खोजा। लेकिन वह निराश हो गया क्योंकि उन दो लाल आँखों में उसे न तो मानवता का कोई निशान मिला और न ही मानवीय भावनाओं का। केवल एक पागल रक्त पिपासा और एक जलती हुई युद्ध की भूख भीतर थी। यह नहीं होना चाहिए। आखिरकार वे पागल जादू के लक्षण थे। उसकी आँखों में मानवता का कोई निशान नहीं बचा था। तो ऐसा क्यों था कि वह अभी भी सोच सका? आप कहते हैं कि मैं नहीं हूं। देवेश ने एक और कदम आगे बढ़ाते हुए उनके बीच की दूरी कम कर दी। इस कदम के कारण उनके बीच की दूरी बहुत तेजी से कम हो गई। इससे नूलैंड डर के मारे पीला पड़ गया, क्योंकि देवेश की गति पहले ही भयावह स्तर तक पहुँच चुकी थी। देवेश को आगे बढ़ने से रोकने की बेताब कोशिश में वह जल्दी से अपने पंजे के आकार के हाथों से हमला करते हुए पीछे हट गया। देवेश की जलती हुई मुट्ठियां उस पंजे के हमले का सामना करने के लिए दौड़ पड़ी। अपने प्रहार की सीटी की आवाज के बीच उसने नूलैंड की पांचों उंगलियां तोड़ दी। काचा। एक तेज टूटने की आवाज सुनी जा सकती थी, जिसके बाद नूलैंड से खून जमा देने वाली चीख निकल रही थी। इसके बाद उसका पूरा शरीर पीछे की ओर उड़ गया और जब वह जमीन पर गिरा तो उसके हाथ से दर्द के पांच झटके महसूस किए जा सकते थे। जहां तक नूलैंड बता सकता है, उसकी पांचों उंगलियां बुरी तरह मुड़ गई थीं और अब उपयोग के लायक नहीं रहीं। उसका पूरा हाथ जल गया था और उसकी सारी हड्डियां टूट गई थीं। इतना ही नहीं, उसके शरीर पर एक बहुत ही हिंसक, दबंग और झुलसाने वाली गर्म वर्ल्ड क्यूई भी आक्रमण कर रही थी। उसकी शिरोबिंदु और रक्त प्रवाह के माध्यम से जल रहा है।
नू लैंग ने हिम्मत नहीं हारी और तुरंत अपने दूसरे हाथ का इस्तेमाल करके अपनी विकलांग बाह में वर्ल्ड क्यूई के आक्रमण को रोक दिया। जैसे ही उसने यह करना समाप्त किया, उसकी आंखों के सामने प्रकाश की एक किरण चमक उठी। ऊपर देखने पर उसने देखा कि देवेश एक बार फिर उसके पास आ गया था और उसकी मुट्ठियां और भी तेज हो रही थीं। नू लैंग लड़ाई जारी रखने की हिम्मत कैसे कर सकता था? यह केवल अब था कि नू लैंग को एहसास हुआ कि क्यूई परिवर्तन के पहले चरण में अपनी नई अर्जित खेती के साथ भी वह वास्तव में देवेश को हराने में असमर्थ था जो प्रारंभिक तत्व तीसरे चरण में था। अपनी सारी शक्ति का उपयोग करते हुए नू लैंग जल्दी से पीछे की ओर पीछे हट गया और साथ ही इच्छा सूची में डाल दिया। उस सीटी के भीतर उसका डर और आतंक सुना जा सकता था क्योंकि उसकी सीटी पूरी घाटी में गूंजती थी। देवेश के पैरों पर एक शानदार चमक दिखाई दी, जो उसे पहले से भी अधिक तेजी से आगे बढ़ा रही थी। यह इतनी तेज थी कि उसने खुद को भी चौंका दिया। पकड़ते हुए उसने नू लैंग की पीछे हटती हुई पीठ पर बेरहमी से मुक्का मारा। पिंग पिंग पिंग। मार झेलने के बाद नू लैंग किसी भी तरह से विरोध नहीं कर सकता था क्योंकि उसके पूरे शरीर को तब तक पीटा जाता था जब तक कि वह अव्यवस्थित नहीं हो जाता था। लगभग पचास कदम चलने के बाद नू लैंग को एहसास हुआ कि वह देवेश को नहीं हिला सकता और एक पल में उसका खून खौल उठा। अचानक रुकते हुए उसकी अभिव्यक्ति उग्र हो गई और वह चिल्लाया, देवेश, तुम दूसरों को धमकाने की हिम्मत मत करो। चील आकाश में उड़ती है। मेरे लिए मारो। यह नू लैंग का सबसे शक्तिशाली वर्ग कौशल था। जैसे ही उसकी सारी विश्व क्यूई उसके हाथों पर सिमट गई, उसके दोनों हाथ उसकी छाती की रक्षा करते हुए उसके शरीर के सामने आड़े तिरछे हो गए। फिर जैसे ही देवेश करीब आया, उन्होंने एक साथ उस पर दोनों ओर से हमला करते हुए गोली चला दी। उसकी सारी क्यूई ट्रांसफॉर्मिंग प्रथम चरण की ताकत खत्म हो गई। यह एक ऐसा हमला था जिसे देवेश ने भी नजरअंदाज करने की हिम्मत नहीं की। देवेश का चेहरा बदल गया, क्योंकि वह उन हाथों में बड़ी मात्रा में मारक क्षमता को महसूस कर सकता था। देवेश को डर था कि अगर वह उन पंजों में फंस गया तो इस संदूक के टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। इसके बीच में देवेश सहजता से एक तरफ झुक गया और उसने बहादुरी से अपनी जलती हुई मुट्ठियों से नू लैंग के चेहरे पर हमला कर दिया। दोनों लोग अपनी जान जोखिम में डाल रहे थे और यह निश्चित था कि यह उनका अंतिम आदान प्रदान होगा। युद्ध के मैदान में केवल जीवन या मृत्यु थी, व्यक्ति जीवित रहने के लिए जी जान से लड़ता था। या तो मैं मर जाऊंगा या जीत जाऊंगा। टीएलएन सन त्ज़ु की द आर्ट ऑफ वॉर के संदर्भ में यह काफी दिलचस्प है। सिद्धांत और बिंदु बिंदु पर हैं और बहुत बौद्धिक हैं। पिंग। देवेश की मुट्ठी नू लैंग के चेहरे से टकराई और उसकी पांचों इंद्रियां तुरंत विकृत हो गईं। देवेश की मुट्ठियों की जबरदस्त ताकत के कारण नू लैंग का पूरा शरीर पीछे की ओर उड़ गया। एक जोरदार धमाके के साथ जमीन पर उतरने से पहले कई बार हवा में उछला। शुआ नू लैंग के पंजे का वार देवेश के शरीर पर भी पड़ा था, लेकिन उसकी अपेक्षा के विपरीत इसने केवल दस खूनी खूनी निशान छोड़े, पांच उथले थे जबकि पांच गहरे थे।
निर्णायक क्षण में देवेश के एक तरफ झुकने के फैसले ने उसे बचा लिया था। नुलैंग का एक हाथ पहले ही तोड़ दिया गया था और तोड़ दिया गया था, इसलिए उसका eagle soars in the sky अपनी असली ताकत का प्रदर्शन नहीं कर सका और दोनों हाथों की शक्ति समान नहीं थी। सत्ता में मतभेद के कारण देवेश के झुकाव के कारण दोनों पंजे एक ही समय में जमीन पर नहीं उतर सके। यह नुलैंग के हमले को तोड़ने के बराबर था। इस प्रकार की लड़ाई का चुनाव पूरी तरह से व्यक्ति की त्वरित बुद्धि और सहज ज्ञान पर निर्भर था। लड़ाई की गर्मी में देवेश ने ज्यादा नहीं सोचा, कहने की जरूरत नहीं है, इस प्रकार की कौशल तोड़ने की विधि वास्तव में निर्दोष थी। जबकि आसपास का माहौल जल्दी ही शांत हो गया, अंततः इस द्वंद्व का परिणाम स्पष्ट हो गया। हल्के से हांफते हुए देवेश का शरीर अभी भी उस दुष्ट आभा से घिरा हुआ था। इस बीच नु लैंग एक मरे हुए कुत्ते की तरह जमीन पर पड़ा हुआ था। उसके चेहरे पर खून सवार था और उसने देवेश पर जहरीली नजर डाली जो कदम दर कदम उसकी ओर बढ़ रहा था। भले ही मैं भूत बन जाऊं, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा, नु लैंग ने खून का कौर निगलते हुए घृणापूर्वक कहा। देवेश ने नीचे देखते हुए एक पैर ऊपर उठाया और अचानक पैर से नीचे गिर गया। हाँ हाँ, ब्लड ग्रुप वाले मेरी पुकार सुन लेंगे, वो मारने आ जाएंगे। इससे पहले कि नु लैंग अपनी बात पूरी कर पाता, देवेश ने उसकी गर्दन कुचल दी। उसकी जान निकल गई। स्टॉर्म हाउस के पांच लोग, परिणाम पूर्ण हार। शांति से खड़े होकर देवेश को अपने खौलते खून और युद्ध की ललक का एहसास हुआ। एक बहुत ही पागल योजना के बारे में सोचते हुए उसका चेहरा ठंडा हो गया।